हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास टेंथ का जो अगला One Shot है, जिसका नाम है वृत्तों से सम्बंधित क्षेत्रफल। पिछला One Shot हमने वृत्त के बारे में देखा था, मतलब वृत्त के बारे में हमने सारी जानकारी इकट्ठा कर ली थी कि वृत्त होता क्या है, वृत्त पर आधारित क्या-क्या प्रमेय है, उनकी सबकी हमने चर्चा यहां पर कर ली थी। वैसे वृत्त चैप्टर का यहां पर बिल्कुल भी यूज नहीं होगा। यहां पर हमारे पास कुछ फार्मूले हैं, वृत्त में संबंधित कुछ क्षेत्रफल रिलेटेड फार्मूले हैं, उन्हीं की बात करेंगे। वृत्त का सिर्फ यही यूज होगा कि वृत्त में हम जानते हैं कि वृत्त होता है तो उसकी परिधि है, उसका कुछ केंद्र है, उसकी कुछ त्रिज्या है, उसी और उसका कुछ क्षेत्रफल है पूरे वृत्त का, जो हम पहले से ही जानते हैं, नाइन्थ में भी पढ़ रखा है उसके बारे में, तो उसी से रिलेटेड बातें हैं। उसके अलावा हमें यहां पर आज जो सबसे इंपॉर्टेंट बात करनी है कि इसमें सिर्फ हमारे पास एक ही टॉपिक है, एक ही एक्सरसाइज है। सारे चैप्टर्स आपको इस समय इतने, मतलब सिलेबस जो है अपना देखा जाए पिछले साल की कंपैरिजन में या और पिछले साल दो तीन साल में चले जाओ तो अपना सिलेबस इस बार इतना कम है, मतलब कि जितना कम हो सकता है, बहुत कम सिलेबस है। तो सबसे अच्छा मौका है कि आप सबसे अच्छे मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं, आराम से ला सकते हैं। सिर्फ 11.1 एक ही एक्सरसाइज बची है। पहले 11.1 होती थी, 2 होती थी और 3 भी होती थी। आप समझो 11.2 वाली बची है, 11.1 भी खत्म कर दी और 3 भी खत्म कर दी, सिर्फ 11.2 बची। लेकिन 11.2 जो पहले भी होती थी वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होती थी, क्वेश्चन उसी से बनता था, और आज भी 11.2 इंपॉर्टेंट है, वही हमारे पास सिलेबस में है, वही से क्वेश्चन आएगा और कंफर्म आएगा। लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, शॉर्ट भी बनता है, लॉन्ग भी बनता है, दोनों टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या इसमें पढ़ना है हमें? हमारे पास एक ही एक्सरसाइज है 11.1, ठीक। 11.1 में हम क्या चर्चा करेंगे? त्रिज्यखंड और वृत्तखंड के क्षेत्रफल के बारे में पहले हम समझेंगे। उससे पहले हम जानेंगे कि त्रिज्यखंड और वृत्तखंड होता क्या है। वृत्त के बारे में बेसिक बता देंगे, वैसे आपको सबको पता है, मैं छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दूंगा। त्रिज्यखंड और वृत्तखंड के बारे में अभी हमें नहीं पता है, उसके बारे में डिटेल में थोड़ा सा जान लेंगे। और इनसे रिलेटेड जो फार्मूले, दोनों पर फार्मूले हैं। त्रिज्यखंड का फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से वृत्तखंड का फार्मूला तुम्हें मिल जाएगा, वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। और इन्हीं पर रिलेटेड हमारे पास दो तीन चार फार्मूले हैं, उनसे हमारे पास पूरा चैप्टर सॉल्व हो जाएगा। एक एक क्वेश्चन आप आसानी से लगा लोगे, कोई दिक्कत की बात नहीं रहेगी, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं फिर बिना किसी देरी के। अपने पास बात करनी है, सबसे पहले अगर हम बात करें, कुछ इंपॉर्टेंट बातें अगर हम बता दें, आशा कर रहे हैं कि सारे लोग जो मैं One Shot आपको प्रोवाइड कर रहा हूं वो सारे लोग मन से कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है। तो मन से उन्हें आप जो भी मैं आपको One Shot दे रहा हूं, एक से डेढ़ घंटे का One Shot होता है, बहुत ज्यादा कोई कोई लंबा One Shot गया है तो दो घंटे का है, ठीक। तो एक से डेढ़, डेढ़ से बहुत ज्यादा दो घंटे में आपको पूरे चैप्टर का रिवीजन मिल जाता है। जिसने भी डिटेल में लेक्चर पढ़ रखे हैं उसके बाद उसको चैप्टर को रिवाइज करना है, तो एक बार आप मन से चैप्टर को रिवाइज करेंगे, अच्छे से पूरे लेक्चर्स को कंप्लीट करेंगे, तो आपका पूरा चैप्टर एक बार में ही रिवाइज हो जाएगा। पूरा आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि इस प्रकार का अगर कोई भी क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बनता है तो हम आसानी से उसे सॉल्व कर लेंगे, कोई दिक्कत हमें नहीं आएगी, ठीक है। तो सारे लोग मन से उनको One Shot को कंप्लीट करते हैं और पूरा One Shot एक बार में ही कवर किया करें। जैसा कि मैंने बताया कि जब आप एग्जाम देने भी जाओगे, परीक्षा देने भी जाओगे, तो आपका पेपर जो होता है वो दो से तीन घंटे का पूरी टाइमिंग होती है उसकी।
वहां भी बैठना ही पड़ेगा आपको पूरे टाइम पेपर में सॉल्व करने के लिए उसको। तो बैठने की भी अपनी क्षमता बढ़ानी है। आगे आप इलेवंथ और ट्वेल्थ में जाएंगे, वहां पर और अच्छे से पढ़ाई करनी होगी और ज़्यादा बैठने की क्षमता बढ़ानी होगी। तो थोड़ी बैठने की भी आपकी परीक्षा है कि आप एक जगह बैठकर कितनी देर पढ़ाई कर सकते हैं, लगातार कितनी कंटिन्यूअस आप कितनी देर पढ़ सकते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आगे इन फ्यूचर किसी का एम होगा कि मैं सर यूपीएससी निकाल के आईएएस या पीसीएस बनूंगा, उसमें सबसे ज़्यादा सबसे महत्वपूर्ण रोल जो होता है वो पेशेंस का होता है। कितना धैर्य है आपके पास, आप कितनी देर तक कंटिन्यूअस पढ़ाई कर सकते हैं, कितना माइंड आपको, आपका जो माइंड है वो कितनी चीज़ें ले सकता है अंदर, कब तक ऐसी चीज़ें होती। कुछ समय बाद ऐसा होता है हमारे साथ ना कि हम बहुत देर की पढ़ाई भी कर रहे होते हैं तो कुछ समय बाद अपने आप जो चीज़ें अच्छी समझ आ रहा होता है कोई सामने वाला, तो भी चीज़ें अंदर नहीं जा रही होती, नहीं समझ में आ रहा होता, लग रहा होता पता नहीं क्या ही चल रहा, माइंड सेचुरेट हो चुका होता है। तो यही क्षमता हमें अपनी धीरे धीरे बढ़ानी है। ये बढ़ती कैसे? एकाग्रता इसे हम कहते हैं, जिसे कंसंट्रेशन जिसे बोलते हो, वो बढ़ती है सिर्फ प्रैक्टिस से। एकाग्रता सिर्फ आपकी प्रैक्टिस से, सिर्फ आपकी प्रैक्टिस से ही बढ़ती है कि आप धीरे धीरे उसकी प्रैक्टिस डालोगे, आराम से उससे आपका कंसंट्रेशन बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, तो ये हो गए बेसिक सी बातें, इंपॉर्टेंट सी बातें कि आपको कैसे फ्यूचर में आगे आपका काम चलना चाहिए, कैसे आपको काम करना है, कैसे पढ़ाई करनी है, क्योंकि पढ़ाई अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे की पढ़ाइयाँ और अच्छी होंगी और अच्छे लेवल पे पहुंचेंगे और हम उस लेवल तक पहुंचेंगे, उस लेवल तक की हम तैयारी भी करेंगे, उसके लिए बिल्कुल परेशान होने की जरूरत किसी को नहीं। अब स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, चलते हैं, नहीं तो अपना One Shot भी बहुत लंबा हो जाएगा। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं वृत्त से। ठीक, वैसे वृत्त के बारे में सब लोग जानते हो, मैं एक फिगर बनाता हूं वृत्त का, एक डायग्राम बनाता हूं। वृत्त में आप जानते हो एक हमारे पास निश्चित बिंदु होता है। ठीक, एक निश्चित बिंदु की, जैसे ये हमारे पास एक हमने वृत्त बनाया, ठीक, ये हमने एक वृत्त बनाया, ठीक। इस वृत्त में आप जानते हो एक निश्चित बिंदु होता है। निश्चित बिंदु मतलब फिक्स पॉइंट होता है, जिसे हम वृत्त का केंद्र बोलते हैं, इसे हम वृत्त का केंद्र बोलते हैं। ठीक ठीक। और इस निश्चित बिंदु से ये वृत्त की जो सीमा होती है, यहां पर एक बिंदु होता है जो चारों तरफ इससे निश्चित दूरी पर घूमता है, जो वृत्त का निर्माण करता है। और जो यहां पर बिंदु होता है वो जो घूम कर पूरे वृत्त जब यहां पर आ जाता है, पूरा एक चक्कर लगा के पूरा इस पॉइंट पे पहुंच जाता है, तो ये जो बाहरी सीमा का निर्माण करता है इसे हम वृत्त की परिधि बोलते हैं। क्या बोलते हैं? परिधि। कि ये वृत्त की हमारे पास परिधि है, सरकमफ्रेंस जिसे हम कहते हैं। तो ये हमारे पास हो गया केंद्र, ये परिधि, और यहां से केंद्र से परिधि तक की जो हमारे पास ये दूरी है, परिधि पर स्थित कोई भी बिंदु की बात कर ले तो ये वृत्त की हमारे पास होती है त्रिज्या। ये आपको पता है कि ये सर वृत्त की त्रिज्या होती है। ठीक, और अगर हम यहां से क्या करें, वृत्त पर परिधि पर स्थित किन्हीं भी दो बिंदुओं को आपस में मिला दें, वृत्त की परिधि पर स्थित किन्हीं भी दो बिंदुओं को हम अगर आपस में सर मिला देते हैं, जैसे हमने ये बिंदु मिला दिया, जैसे कोई एक बिंदु ए था, एक बिंदु बी था, इन दोनों को आपस में मिला दिया तो इसे वृत्त की हम जीवा बोलते हैं। क्या बोलते हैं सर? वृत्त की जीवा होती है। और वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वो होती है जो केंद्र से होकर जाती है सर, केंद्र से जो होकर जाने वाली जो वृत्त की जीवा होती है वो सबसे बड़ी जीवा होती है, इसे ही हम वृत्त का व्यास भी बोलते हैं। केंद्र से जाने वाली जीवा को ही हम व्यास बोलते हैं, ये आप सब लोग जानते हो। तो ये वृत्त के बारे में छोटी छोटी बेसिक सी बातें हैं कि केंद्र क्या होता है, त्रिज्या क्या होती है, जीवा क्या होती है, व्यास क्या है और परिधि क्या है। वृत्त के हमारे पास दो फार्मूले हैं, कौन सा, एक तो वृत्त की परिधि या परिमाप बोलो, वृत्त का परिमाप या परिधि भी उसी ही बोलते हैं, परेशान ना होना। परिमाप मतलब कि ये बाहरी आवरण जो है इसका, ठीक, परिमाप, इसको हम लिखते हैं टू पाई आर. और जो हमारे पास वृत्त का क्षेत्रफल होता है उसे हम बोलते हैं पाई आर स्क्वायर. दो ही फार्मूले हैं हमारे पास वृत्त से रिलेटेड, जो अभी तक आप जानते भी हो। इन दोनों फार्मूलों के बारे में आप सारे लोग परिचित हो, आराम से सारी चीजें आप जानते हो, ठीक। ये बेसिक सी बात हो गई हमारे पास वृत्त के बारे में। अब हम चलते हैं वृत्त के त्रिज्यखंड और वृत्तखंड के बारे में चर्चा करते हैं कि सर ये त्रिज्यखंड और वृत्तखंड क्या होगा, इसका मतलब क्या है। इसको भी फिगर से ही समझेंगे तब अच्छे से क्लियर होगा। जैसे कि मैंने एक डायग्राम बनाया, ये वृत्त बनाया, मान लो एक वृत्त मान लो हमारे पास ये है, ठीक। ऐसा करना दो तीन बनाने पड़ जाएंगे, हमें लग रहा है चार तक होने पड़े। एक ये मान लो है, ठीक है, एक मान लो ये है, ठीक, एक ये, चार हमने बना लिए, कोई दिक्कत नहीं, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। थोड़ा डायग्राम में थोड़ा टाइम लगता है लेकिन परेशान नहीं होना, सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। ये मान लो हमने चार वृत्त बना लिए। मैंने इस वृत्त में क्या किया, इस वृत्त का केंद्र ये है हमारे पास, केंद्र हमारे पास ये है। मैंने क्या किया, केंद्र से परिधि पर स्थित किन्हीं भी दो बिंदुओं को मिला दिया, ठीक, केंद्र से परिधि पर स्थित दो बिंदुओं को मिला, इस प्रकार की कोई एक आकृति बना ली। जैसे कि आप अगर ध्यान से समझो, इस वृत्त को तुम अगर पिज्जा मान लो, पिज्जा देखा है सभी ने, और पिज्जा में ऐसी स्लाइसें कटी होती, स्लाइस टुकड़े होते हैं, ऐसे हिस्से होते हैं उनके, ठीक। ऐसे मान लो कि एक ये स्लाइस है, आपने पिज्जा देखा है, आपको पता है ये पिज्जा होता है सर, तो उसमें ऐसी ऐसी स्लाइसें बनी होती, सब एक एक स्लाइस ऐसे उठा के खाने लगते हैं, ठीक, एक एक स्लाइस ऐसे होती है। तो ऐसे ही टुकड़े हैं मान लो, ये हमारे पास क्या हुआ, हमने एक वृत्त बनाया, वृत्त पे एक हमने ये क्या किया, केंद्र से ये हमने दो त्रिज्याएं समझो एक प्रकार से ले ली, एक ये त्रिज्या है, ये भी त्रिज्या है, दोनों सेम है त्रिज्या, दोनों की लंबाइयां सेम है, आपको पता है। तो यहां से क्या होता है, तो इस वाले जो हमारे पास इस त्रिज्याओं के द्वारा जो ये घिरा वृत्त का जो क्षेत्र होता है, त्रिज्याओं के द्वारा, इस केंद्र से हमारे पास जो ये त्रिज्याएं पड़ी हैं, इन त्रिज्याओं, दोनों त्रिज्याओं के द्वारा, इन दोनों त्रिज्याओं के द्वारा जो ये हमारे पास घिरा क्षेत्र होता है, जैसे ये जो घेर हमारे पास क्षेत्र जो घिर रहा है ये घिर, इसे ही हम बोलते हैं इस वृत्त का लघु त्रिज्यखंड। इसे हम क्या बोलते हैं, लघु त्रिज्यखंड बोलते हैं, मतलब कि छोटा वाला त्रिज्यखंड। ये क्या होता है, लघु त्रिज्यखंड।
बात समझ में आई सबको? बाकी कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सी समझने की बात है कि सर एक वृत्त था, इस वृत्त पे हमने क्या किया, केंद्र से परिधि पर दो बिंदुओं को मिलाया। परिधि पर कोई दो बिंदु मान लो, ये हमारे पास कोई बिंदु ए था, ये बिंदु हमारे पास बी था, इनसे केंद्र से ए को मिलाया, केंद्र से बी को मिलाया, ए और बी जो हमारे पास ये एक हिस्सा बन गया, जो इतना टुकड़ा जो बन गया त्रिज्याओं के द्वारा जो ये घिरा क्षेत्र है वृत्त पर, ये हमारे पास लघु त्रिज्यखंड कहलाता है, छोटा वाला, क्योंकि ये छोटा टुकड़ा। इसके अलावा जो बच गया, इससे बड़ा वाला जो हिस्सा बच गया, एक खंड के अलावा जो बचा हुआ पूरा खंड है, बाकी जो हिस्से हैं, ये पूरा क्या कहलाता है, इसे हम कहते हैं दीर्घ त्रिज्य खंड। उसे हम क्या कहेंगे, दीर्घ त्रिज्य खंड। जैसे कि फॉर एग्जांपल, जैसे कि मान लो ये वाला हिस्सा मान लो हमने निकाल लिया, जो अभी हमने बताया था ना कि ये हमारे पास केंद्र है, ठीक, केंद्र से हमने इन दोनों बिंदुओं को मिलाया था। इसके बाद हमने ये वाला हिस्सा निकाल लिया। हिस्सा निकालने का मतलब क्या है, जैसे ये वाला हिस्सा मान लो हमने ऐसे ऐसे निकाल लिया, तो इसको मेट ही देते हैं, मिट जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। ठीक, ये वाला हिस्सा मैंने निकाल दिया, बात समझो। ठीक, ये वाले हिस्सा जो स्लाइस थी हमने खींच ली, तो ये बचा वाला जो हिस्सा है हमारे पास, ये वाला जो हिस्सा है, ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास दीर्घ त्रिज्यखंड होता है, दीर्घ त्रिज्यखंड। एक होता है लघु त्रिज्यखंड, एक होता है दीर्घ बड़ा वाला त्रिज्यखंड। ठीक, दोनों हिस्से कंप्लीट हो गए, दोनों हिस्से समझ में आ गए सभी को कि त्रिज्यखंड क्या है। कुछ नहीं, त्रिज्याओं के द्वारा जो घिरी है हमारे पास दो आकृति होती है, इसमें दो हिस्से में जब त्रिज्याएं हम ये बना देंगे तो दो भाग में हो गया, एक ये हिस्सा हो गया, एक ये। तो छोटे वाले हिस्से को लघु त्रिज्यखंड कहेंगे, बड़े वाले हिस्सों को दीर्घ त्रिज्यखंड कहेंगे। ऐसे ही वृत्तखंड की बात कर लें तो वृत्तखंड क्या होता है, तो वृत्तखंड में कुछ नहीं, इसी प्रकार हम क्या कहते हैं, जैसे हमने दो त्रिज्याएं बनाई थी केंद्र से, ऐसे हमने क्या किया इस बार, यहां पर हमने वृत्त पर एक जीवा डाल दी, इस प्रकार से हमने एक कोई जीवा डाल दी। ये जीवा हमारे पास मान ली कि हमारे पास जीवा है ये ए बी, ये हमारे पास कोई जीवा हमने ए बी मान ली, ठीक। तो इससे हुआ क्या, इससे वृत्त हमारे पास दो हिस्से में हो गया, एक छोटा हिस्सा आ गया, एक बड़ा हिस्सा आ गया, दिख रहा है ना सभी को। एक सर छोटा हिस्सा हो गया, छोटा हिस्सा कौन सा, ये वाला, ये वाला सर छोटा हिस्सा हो गया। तो इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम लघु वृत्तखंड बोलेंगे, लघु वृत्तखंड। ठीक, ऐसे ही जो हमारे पास बड़ा वाला हिस्सा होगा, जो हम जैसे इसमें यहाँ पे ऐसे सेम हमने डाला था, तो ये बचा वाला इधर ऊपर वाला जो हिस्सा था इसके, वो हमारे पास क्या हो जाएगा सर, ये वाला हिस्सा जो हो जाएगा ये वाला जो हिस्सा हो जाएगा वो दीर्घ वृत्तखंड हो जाएगा, दीर्घ वृत्त खंड। ठीक, बस यही चार चीजें हैं। एक हमारे पास है लघु त्रिज्यखंड, दीर्घ त्रिज्यखंड, लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड। त्रिज्यखंड कैसे प्राप्त होते हैं? जब तुम त्रिज्याएं दो लेकर खंड बनाते हो। वृत्तखंड कैसे प्राप्त होते हैं? जब वो जीवा पड़ी होती है, वृत्त पर स्थित कोई हमारे पास जीवा है, उससे वृत्त दो भागों में टूटता है, उससे एक लघु वृत्तखंड होता है छोटा वाला, बड़ा वाला दीर्घ वृत्तखंड हो जाता है। ठीक, बस इतनी बेसिक सी बात है। अब इनके हम फार्मूले निकालते हैं क्योंकि वही इंपॉर्टेंट है, उन्हीं से हमारी चर्चा आगे स्टार्ट होगी। अगर हम इस कोण को, ये जो हमारे पास केंद्र पर जो ये कोण बनाएगा जो त्रिज्यखंड, इसको अगर हम थीटा मान लें कि ये कोण हमारे पास सर थीटा है, इससे फार्मूले निकलेंगे। फार्मूलों की बात कर लें, जैसे हमें लघु त्रिज्यखंड का मान लो क्षेत्रफल निकालना है, हमें पहले बात, पहला पार्ट हम करते हैं, हमें निकालना है लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। ठीक, लघु त्रिज्यखंड का हम क्षेत्रफल निकालना चाहते हैं। आपको एक बात पता है, देखो लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तुम कैसे निकालोगे, ये इस हिस्से का तुम्हें क्षेत्रफल निकालना है, सिंपल समझो। पूरा कोण जो होता है आपको पता है, पूरा कोण वृत्त का कितना होता है, 360 डिग्री। जब पूरा अगर चक्कर लगा जाए तो सर 360 डिग्री, इतना क्या है थीटा, तो आप लिखोगे थीटा बटे 360, क्योंकि पूरा कोण होता है 360, लेकिन यहां पर कोण बनना है थीटा, तो थीटा बटे 360 गुणे और क्षेत्रफल का फार्मूला आपको पता है पाई आर स्क्वायर, दैट्स योर लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। सिंपल सा फार्मूला है। थीटा इंडिकेट कर रहा है जो केंद्र पर कोण बनना है कि जो हमारे पास लघु त्रिज्यखंड में, और यहां पर 360 डिग्री पूरा कोण होता है, ये आपको पता है, और इंटू में पाई आर स्क्वायर क्षेत्रफल होता है, ये लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल हो गया। ऐसे ही हमें अगर दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल चाहिए तो सिंपल सा फार्मूला हो जाएगा। दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल अगर हम निकालते हैं, अब हम निकाल रहे हैं दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। अगर हमें दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल चाहिए, अब ये कोण थीटा है तो ये बचा वाला कोण कितना हो जाएगा, ये कोण कितना हो जाएगा, पूरा 360 होता है, ये अगर थीटा है तो ये 360 माइनस थीटा हो जाएगा। ये बात हमें पता है कि सर बचा वाला जो कोण होगा वो 360 माइनस थीटा होगा, क्योंकि ये थीटा था, पूरा 360 था, तो थीटा अगर हम 360 से हटा दें तो ये वाला कोण हमें मिल जाएगा जो दीर्घवृत्त खंड में। तो बस यहां पर कुछ नहीं करना है आपको, सिंपल सा बस कोण बदल देना है कि यहां पर थीटा था, ऊपर सर अब हो गया 360 डिग्री माइनस थीटा और बटे में 360 गुणे पाई आर स्क्वायर।
दैट्स योर हो जाता है क्या, ये हमारे पास हो जाता है दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। सीधी सी बात, ये क्या हो गया, दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। अच्छा, इसमें से एक फार्मूला और निकलता है, कभी-कभी इस क्वेश्चन में क्या करता है, जैसे ये लघु त्रिज्यखंड हमने लिया है तो कभी-कभी इसमें ये चाप की लंबाई भी पूछ देता है कि ये ए बी जो चाप है, लघु त्रिज्यखंड के चाप की जो लंबाई है वो निकालो। ये भी कभी-कभी पूछ देता है कि ये हमने जो चाप बनाया है इसकी अगर हम बात करें, अरे सॉरी, इसकी चाप की बात करें, ये जो चाप है इस चाप की लंबाई कभी-कभी पूछ देता है कि आप ऐसा बताओ कि लघु त्रिज्यखंड में जो चाप की लंबाई है वो क्या होगी। जो हमारे पास जो हमारे पास लघु त्रिज्यखंड में जो घिरा हुआ चाप है, ये ए बी जो चाप है, इसकी अगर हमें लंबाई निकालनी है तो वो लंबाई हम कैसे निकालेंगे। लंबाई निकालने के लिए कुछ नहीं है, जैसे हम यहाँ पे क्षेत्रफल ले रहे थे जब क्षेत्रफल चाहिए था, लंबाई हमारे पास चाप जो होता है वो क्या होता है, परिमाप का टुकड़ा है, इस परिधि का टुकड़ा है। तो जहां पर हम क्या कर रहे हैं, पाई आर स्क्वायर लिख रहे हैं, वहीं पे सिंपल हम क्या लिख देंगे, वहां पर हम सिंपल टू पाई आर लिख देंगे, क्योंकि परिमाप टू पाई आर होता है, कोण वही रहेगा। सिंपल हम लिखो लिख देते हैं, फार्मूले दोनों लिख देते हैं ताकि अंतर स्पष्ट रहे। अगर इसी में आपसे पूछ दे कि लघु त्रिज्यखंड का चाप की लंबाई, ठीक, चाप की लंबाई लिख रहे हैं लघु त्रिज्यखंड के लिए, चाप की लंबाई ये किसके लिए, लघु त्रिज्यखंड के लिए, ठीक। तो चाप की लंबाई हमारे पास क्या हो जाएगी सर, कोण वही रहेगा, थीटा बटे 360 डिग्री, बस परिमाप जहां पे था, जहां पे क्षेत्रफल था वहां पे परिमाप आ जाएगा, क्योंकि चाप जो होता है वो परिधि का हिस्सा होता है, आपको पता है कि सर परिधि का हिस्सा होता है, इसलिए वहां पे परिमाप का फार्मूला आ जाता है। ऐसे ही चाप की लंबाई हम दीर्घवृत्त खंड के लिए बोले, ऐसे ही हम चाप की लंबाई दीर्घवृत्त खंड के लिए बोले, दीर्घ त्रिज्य खंड के लिए, ठीक। दीर्घ त्रिज्य खंड के लिए क्या हो जाएगी, यहां पर हो जाएगा 360 माइनस थीटा और बटे में हमारे पास 360 गुणे में वही रहेगा टू पाई आर, ठीक। सिर्फ ऊपर कोण जो होता है कि यहाँ पर 360 माइनस थीटा होता है तो वहां पर भी 360 माइनस डिग्री थीटा हो जाएगा। इसी से फार्मूले निकल आएंगे, आपको ज्यादा याद करने में दिक्कत नहीं होगी। सिर्फ लघु त्रिज्य खंड का आपने फार्मूला याद किया, वो भी पता है आपको कि टोटल 360 होता है, तो ऊपर वाला थीटा अगर हमारे पास केंद्र पर बनना है तो थीटा बटे 300 इनको पाई आर स्क्वायर, तो आप आराम से याद रख सकते हो, बिल्कुल परेशान नहीं होना, सारे फार्मूले अभी याद हो जाएंगे। अब चलते हैं इसी के अगले फार्मूले पर। तीसरा नंबर का फार्मूला है, वैसे दो फार्मूले वो भी है याद रखने, वो क्वेश्चन है उस पर अभी करेंगे भी क्वेश्चन भी। अब हम चलते हैं वृत्तखंड के, तो हमारे पास लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, अगर हम लघु वृत्तखंड के क्षेत्रफल की बात करें तो देखो वृत्तखंड पे आ जाओ। अब वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालने में थोड़ी सी मेहनत करनी है, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात है, इसका क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा बनेगा। ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास वृत्त का केंद्र है। अगर हम केंद्र से इनको बना दें, इन बिंदुओं को मिला दें, केंद्र से हमने क्या किया, इनको बिंदुओं को मिला दिया, ये हमारे पास ओ हो गया। तो आपको दिख रहा होगा ओ ए बी एक त्रिभुज बन गया। क्या बन गया, त्रिभुज बन गया। इस पर हमने ये कोण मान लिया कि ये थीटा है, ठीक, कि ये कोण हमारे पास थीटा है। तो एक काम कर सकते हैं क्या, अगर हम इस त्रिज्य खंड के क्षेत्रफल से इस त्रिज्य खंड का, त्रिज्य खंड दिख रहा है तुम्हें, देखो त्रिज्य खंड दिखाते हैं, इस लघु त्रिज्य खंड की अगर हम बात करें, एक सेकेंड, इस लघु त्रिज्य खंड की अगर हम बात करें, ये लघु त्रिज्य खंड बनना है ये, तो अगर इस लघु त्रिज्य खंड के क्षेत्रफल से अगर हम क्या करें, इस त्रिभुज के क्षेत्रफल को माइनस कर दें, लघु त्रिज्य खंड के क्षेत्रफल से हमने इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है, ये क्षेत्रफल, इसको अगर माइनस कर दें तो इस पूरे से अगर ये निकाल लें तो केवल यही वाला बचेगा, नीचे वाला हिस्सा। मैंने क्या किया, सिंपल बात समझ लो, मैं एक बार फिर बताता हूँ कि मैंने ये किया कि मैंने यहाँ पर ये पूरा जो लघु त्रिज्य खंड है इसका, ये इसके क्षेत्रफल से हमने क्या किया, ये वाला एरिया माइनस कर दिया। कौन सा, ये त्रिभुज वाला, ये वाला एरिया निकाल लिया। तो बचेगा जो यहाँ पर ये नीचे वाला हिस्सा तो बचेगा, जो हमारे पास लघु वृत्तखंड है। तो लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल आराम से आप निकाल लोगे। कैसे निकलेगा, मैं लिखता हूं यहाँ पर, मान लो ओ ए बी मैंने त्रिभुज लिया है, तो यहाँ पर मैं लिखता हूं क्या हो जाएगा, ये सर हो जाएगा, सर हमारे पास पहले तो हमें लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल लिखना है, तो लिख देंगे लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल यहां निकालना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है, वो आपको निकालना आता है कैसे निकाला जाता है, ठीक। लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल से अगर हम माइनस कर दें क्या, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, तो हमारे पास लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। ठीक, बात समझ गए सारे लोग। हम क्या करेंगे, लघु त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल से सर ये लघु जो त्रिज्यखंड पूरा बनेगा इससे इस वाले एरिया को निकाल दें तो केवल ये वाला एरिया बच जाएगा, वही हमारे पास लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल होगा। दीर्घवृत्त का क्षेत्र, दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, अगर हम इसकी बात करें, ठीक, इसकी अगर हम बात करें फोर्थ नंबर दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल, तो दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल आप आराम से निकाल सकते हो। कैसे, हमें इसका क्षेत्रफल चाहिए इस वाले हिस्से का, ठीक। तो एक काम हम कर सकते हैं इसमें, एक काम क्या कर सकते हो कि अगर हम यहां से पूरे वृत्त के क्षेत्रफल से, पूरा वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। आपको पता है पूरे वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है। इस पूरे वृत्त के क्षेत्रफल से हम लघु वृत्तखंड का अगर क्षेत्रफल माइनस कर दें तो हमारे पास आ जाएगा, ठीक। तो वृत्त के क्षेत्रफल से आप क्या करोगे, आप वृत्त के क्षेत्रफल से जो हमारे पास लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल है, ये वाला एरिया जो है, ये माइनस कर दो तो ये निकल आएगा। तो सीधे हम लिखते हैं वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल माइनस क्या हो जाएगा, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, वृत्त, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। ये फार्मूले हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, मैंने डिटेल में सारे फार्मूले एक्सप्लेन किए इस वजह से ताकि आप बिल्कुल याद रखें। याद करने की थोड़ी सी ट्रिक भी मिल जाएगी कैसे आपको याद रखने। मैंने भी उसी तरीके से याद कर रखे हैं, मुझे भी याद नहीं है फार्मूले, वैसे नहीं याद होते, बस सिर्फ इसके डायग्राम के माध्यम से समझ रखें कि ये कैसे निकलेगा, ये कैसे निकलेगा, ये कैसे निकलेगा। आराम से सारे फार्मूले आप निकाल सकते हो, इनको एक जगह नोट कर लो और इनको लर्न करना है, ठीक, याद रखना है क्योंकि इनके बगैर काम चलना नहीं। अब हम लोग चल रहे हैं अपने क्वेश्चंस की ओर, सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन के पास चलते हैं। ज्यादा बड़ी एक्सरसाइज नहीं, एक ही एक्सरसाइज है, सारे क्वेश्चन देखेंगे डिटेल में, लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन भी करेंगे। तो बस शांति से तुम लोग बैठे रहो, पूरा One Shot कवर करते रहो, सारी चीजें मैं यहीं पे क्लियर कर दूंगा। चलता हूं क्वेश्चन की ओर। उदाहरण नंबर पहला दिया गया, बढ़िया क्वेश्चन है। उदाहरण पहला देखो क्या कह रहा है, कह रहा है त्रिज्या चार सेंटीमीटर वाला एक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तुम्हें ज्ञात करना है। कोई हमारे पास एक वृत्त है, कोई वृत्त है, मान लो ये वृत्त है, इस वृत्त में चार सेंटीमीटर त्रिज्या है, ठीक, चार सेंटीमीटर तो त्रिज्या है, ठीक, वाले त्रिज्यखंड, मान ले त्रिज्यखंड ये हमने बना लिया, इसकी त्रिज्या हमें दी गई है कितनी, चार सेंटीमीटर। इसका क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना, ये चार है तो ये भी चार होगी, तुम्हें पता ही है, कोई दिक्कत नहीं है। जिसका कोण तीस डिग्री है, कोण भी दिया गया है कि ये कोण तीस डिग्री है, तो संगत दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और जिसका कोण तीस डिग्री है, साथ ही संगत दीर्घखंड। देखो जब केवल त्रिज्यखंड लिखता है तो इसका मतलब यही होता है कि लघु त्रिज्यखंड। जब केवल त्रिज्यखंड लिख दे या केवल वृत्तखंड लिख दे तो आप लघु त्रिज्यखंड और लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल ही निकालेंगे। अगर वो बोलता है कि इसके संगत दीर्घ त्रिज्यखंड है, इसके संगत दीर्घ वृत्तखंड है, तो दीर्घ वृत्तखंड अगर बोला है उसने तो निकालो, नहीं बोला है तो सिर्फ अगर त्रिज्यखंड लिखा है तो दोनों नहीं निकालने, आप सिंपल लघु वाला निकाल के आओ, पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में हमें ये दिया हुआ है, क्या दिया था वो फिगर मैंने देखो उधर बना भी रखा है। फिगर क्या दिया हुआ है कि एक हमारे पास वृत्त है, इस वृत्त की अगर हम बात करें तो कह रहा है इसकी त्रिज्या जो है ये चार सेंटीमीटर की, ये चार है तो ये भी चार ही होगी, कोई दिक्कत नहीं, ठीक, दोनों चार चार सेंटीमीटर के, उसकी कोई दिक्कत नहीं। और कोण भी दे रखा है उसने थीटा बराबर सिक्सटी डिग्री, ठीक। तो एक प्रकार से उसने हमें क्या क्या दे दिया, थर्टी डिग्री, थीटा बराबर हमें दिया है थर्टी डिग्री, और आर जो त्रिज्या है वो हमारे पास कितनी है, चार सेंटीमीटर की। सीधे फार्मूला लगाओ, आपके पास फार्मूला है, आप निकालते हो लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। डायरेक्ट फार्मूले पर क्वेश्चन है ये। एक तो इस प्रकार का क्वेश्चन आएगा जो डायरेक्ट फार्मूले पर होगा, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आप आराम से लिख सकते हो। क्या होता है सर? सर होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर. सभी की वैल्यू रख दो। थीटा हमारे पास कितना दिया हुआ है? तीस, ये कितना दिया हुआ है? थ्री सिक्सटी। पाई की वैल्यू इसने दी है तीन दशमलव एक चार प्रयोग करने को। अगर उसने क्वेश्चन में दे रखी है कि ये प्रयोग करो तो वही प्रयोग करना, अगर नहीं दे रखी तो आप बाईस बटे सात रख लेना, चाहे तीन दशमलव एक चार रख लेना, दोनों वैल्यू में कोई गलत नहीं होगी। ठीक है, यहाँ पे दे रखी है तो रख दो, जब इसकी इच्छा है तो रख दो। आर स्क्वायर, चार का स्क्वायर हो जाएगा, मतलब चार गुणे चार। ठीक, जीरो से जीरो कट गया, ऐसे हो गया चार नवैया नौ चौक छत्तीस, यहाँ से काट लेते हैं, तीन एकम तीन और तीन दूना छह, ठीक, चार एकम चार, चार तिया बारह, कितना हो गया ऊपर, ऊपर हो गया चार चौको सोलह, चार एकम चार एक पाँच, चार तिया बारह बटे तीन, कितना आ जाएगा कैलकुलेट कर लेना यार, कैलकुलेशन तो कर ही लोगे तुम लोग। तीन चौको बारह, तीन एकम तीन, तीन नवा सत्ताईस, ठीक, ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर, अप्रॉक्स आ जाएगा चार दशमलव एक नौ सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक, ये दैट्स योर आंसर. अब चलते हैं, अब हमें क्या निकालना है, इसके संगत दीर्घवृत्त खंड का भी हमें क्षेत्रफल चाहिए, तो दीर्घवृत्त खंड का भी निकाल लेते हैं। ठीक, दीर्घवृत्त खंड का भी भाई निकाल लेते हैं, उसका भी फार्मूला है तुम्हारे पास, वही फार्मूला रखो तुरंत वैल्यू आ जाएगी। ठीक, ये हो गया पहला पार्ट, ये हो गया सेकेंड पार्ट। क्या फार्मूला है इसका सर? ऊपर कुछ नहीं सर, ऊपर अगर ये थीटा है तो दीर्घवृत्त खंड में 360 माइनस थीटा होता है बटे 360, फिर हमारे पास वही पाई आर स्क्वायर, सभी की वैल्यू रख दो। वैसे 360 माइनस थीटा मतलब कि 360 माइनस तीस, और बटे में क्या आ जाएगा 360, पाई आर स्क्वायर तुमने अभी रखा ही था वैसे ही रख देना है, तीन दशमलव एक चार, आर मतलब चार, ये चार, ये कितना हो गया 360 माइनस ये 330 हो गया, ये 360 हो गया, इक्वल टू तीन दशमलव एक चार इंटू चार इंटू चार। इसको सॉल्व कर लोगे यार, जीरो से देखो जीरो कट गया, आ, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, चार एकम चार, चार तीन बारह। ठीक, इसकी कैलकुलेशन कर लो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। ग्यारह चौको चौवालीस, और तो कुछ कट नहीं रहा है, कर लेना भाई कैलकुलेशन तुम लोग। अब तुम लोग कैलकुलेशन भाई हम कर लेना, अब यहाँ पे हम नहीं कर रहे हैं। चौवालीस गुणे तीन दशमलव चार बटे तीन, ठीक, आंसर जो आएगा वो सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। ये डब्ल्यू रहेगा साथ में, कैलकुलेशन पूरी सॉल्व करके लिखना, मैं कैलकुलेट नहीं करूंगा बार बार, मैं कैलकुलेशन करूंगा टाइम बहुत लगेगा, मैं गुणा करूं वैसे गुणा करूं तो बहुत टाइम लगेगा, इससे बढ़िया कि कैलकुलेशन तुम लोग करते रहना आराम से, सिर्फ अपना One Shot है तो इसमें क्वेश्चंस चलने दो, कॉन्सेप्ट समझ लो सारे, कैलकुलेशन तो बचपन से कर ही रहे हो तो कर ही लोगे। ठीक है, चले आगे। तो इस प्रकार से डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है जो आपके पास फार्मूले पर होता है। एक लघु त्रिज्यखंड का फार्मूला लगा, एक दीर्घ त्रिज्यखंड का फार्मूला लगा, दोनों फार्मूले से आपने डायरेक्ट वैल्यू रखी, आराम से आंसर आ गया। फार्मूला याद है, आंसर आ जाएगा। ठीक, अगला चलते हैं, कुछ थोड़ा नया सीखते हैं। बढ़िया क्वेश्चन कह रहा है एक घड़ी के मिनट की सुई, घड़ी है कोई हमारे पास, घड़ी हमारे पास पता है वृत्ताकार होती है, पहले घड़ी एक बना लेते हैं, मान लो ये घड़ी है, हमें पता है ये घड़ी है, ठीक, ठीक, ये घड़ी हमने मान ली। कह रहा है घड़ी के मिनट की सुई है, ठीक है, जिसकी लंबाई चौदह सेंटीमीटर की है। मान लिया हमने पास ये घड़ी है, इसकी मिनट की ये सुई है, ये चौदह सेंटीमीटर की इसकी लंबाई हमें क्वेश्चन में गिवन है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। कह रहा है इस सुई द्वारा पांच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात करना है। आपको पता है पांच मिनट में कुछ ऐसा होगा कि यहां पे मान लो यहां पे थी, यहां से यहां आ गई, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। घड़ी आपको पता ही, मान लो यहां पर होता है बारह, फिर हमारे पास होता है एक, फिर दो, तीन, और फिर चार, फिर पांच और फिर ये छह। तो पांच पे थी, पांच से छह आ गई, मतलब कि ये कोण जो इसने बनाया, ये कोण हमें यहाँ पर ज्ञात करना पड़ेगा, क्योंकि कोण तो दिया नहीं गया है, ठीक। यहाँ पे मिनट की सुई थी हमारे पास, कोई समस्या नहीं, ठीक। ये चौदह सेंटीमीटर की सुई थी, मिनट की जो सुई थी वो किसका काम करेगी यहाँ पर, त्रिज्या का काम करेगी। आपको पता है कि वो केंद्र से एक प्रकार से परिधि तक की दूरी है, तो एक प्रकार से वो केंद्र त्रिज्या का काम करेगी। तो चौदह सेंटीमीटर एक प्रकार से इनडायरेक्टली उसने त्रिज्या दे दी है तुम्हें, क्या दे दी है, त्रिज्या। मतलब तुम्हें आर बराबर तो उसने दे दिया है कि चौदह सेंटीमीटर की, क्योंकि उसकी लंबाई हमें दी है चौदह सेंटीमीटर। ये कोण हमें निकालना पड़ेगा, जो कोण ये थीटा है ना, ये हमें निकालना पड़ेगा कि ये कोण पांच, पांच मिनट बाद कितना अंतरित करेगी। अच्छा सीधी बात समझो, घड़ी की जो मिनट वाली सुई होती है, मिनट वाली सुई आपने घड़ी में देखा होगा, यहां से मान लो है, तो जब वो साठ मिनट पूरे होते हैं तो वो एक चक्कर पूरा कर लेती है, साठ मिनट में एक चक्कर पूरा करती है। आपको पता है कि यहाँ मिनट की सुई है, साठ मिनट का एक घंटा होता है, तो वो पूरी मिनट वाली सुई एक चक्कर पूरा कर लेती है। मतलब साठ मिनट में वो तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाती है। क्या करती है, साठ मिनट में कोण जो होगा, साठ मिनट में जो कोण होगा वो कितना होगा, तीन सौ साठ डिग्री का। किसके द्वारा है ये, मिनट की सुई द्वारा है। ये हमारे पास लिख सकते हो यहाँ पर, ये इधर मैं लिख देता हूं मिनट सुई द्वारा, ठीक। तो मिनट सुई द्वारा जो साठ मिनट में कोण बनता है वो तीन सौ साठ डिग्री का। तो अगर हमें एक मिनट में निकालना हो, एक मिनट में कोण, एक एक नियम पढ़ा है बचपन से, तीन सौ साठ बटे साठ हो जाएगा, साठ से डिवाइड कर देंगे, ये जीरो से जीरो कट गया, छह चरंग छत्तीस, छह डिग्री का। मतलब जो घड़ी की सुई होती है वो अगर तुम डायरेक्टली रिलेट कर पाओ, एक मिनट में वो छह डिग्री का कोण बनाती है, तभी वो क्या होता है कि साठ मिनट में तीन सौ साठ डिग्री बनाती है। हमें कितने में निकालना है, पांच मिनट में, तो पांच मिनट में कितना बनाएगी, तो आप लिखो पांच मिनट में कोण, पांच मिनट में बनाना है एक डिग्री, एक मिनट में छह डिग्री, तो पांच मिनट में पांच गुणे छह डिग्री, मतलब कि पांच छह का तीस डिग्री। कोण जो ये हमारे पास था ये आराम से हमने थीटा निकाल लिया कि सर यहाँ पर जो थीटा है वो हमारे पास कितना है, तीस डिग्री का है। अब तुम्हारे पास आर भी है, थीटा भी है, अब क्या पूछ रहा है, एक प्रकार से लघु त्रिज्यखंड ही तो है, इसी का क्षेत्रफल पूछ रहा है कि इसके द्वारा जो रचित, इसके द्वारा जो घिरा जो क्षेत्रफल है वो ज्ञात करो। निकाल लेते हैं, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है, सीधे फार्मूले में वैल्यू रख लेंगे। लघु त्रिज्यखंड का फार्मूला रखा तो लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आराम से फार्मूला लगाओ, आंसर पाओ। तो लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कैसे निकालोगे, आपके पास फार्मूला है, बार बार फार्मूला लिखना है आपको, जब लिखोगे तो अपने आप याद हो जाएगा। थीटा बटे तीन सौ साठ, क्षेत्रफल है तो sir pi R square, theta हमारे पास है तीस, ये है तीन सौ साठ, पाई की वैल्यू दी है, नहीं दी है तो आप बाईस बटे सात रख लो, नहीं दी है तो आप जो भी चाहो वो रख सकते हो। आर की वैल्यू हमारे पास क्या है चौदह, चौदह का स्क्वायर तो चौदह गुणे चौदह हमने लिख दिया। ये जीरो से जीरो कट गया, सात से ये कट गया, सात दूना चौदह, तीन से ये काट लो, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, दो से ये काट लो, दो छंग बारह, ठीक। अब चौदह गुणे बाईस कर लो, बटे छः कर लेना भाई, ये भी काट सकते हो, दो तीन छः और दो सत्ती चौदह, ठीक। तो सात दूना चौदह, फिर सात दूना चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन बटे तीन, सॉल्व कर लेना, सेंटीमीटर स्क्वायर में आंसर आ जाएगा। एक सौ चौवन बटे तीन सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्या हो जाएगा, रचित क्षेत्रफल आ जाएगा। सॉल्व कर लेना, जितनी कैलकुलेशन देखो आगे सॉल्व हो सकती है वो सॉल्व कर लेना, जहां पे नहीं होगी वहां पे वहीं पे छोड़ देना। अब एक सौ चौवन बटे तीन सॉल्व हो सकता है, भाग दे लेना, आराम से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलें आगे, बढ़िया था क्वेश्चन। अब थोड़ा सा एक लेवल और ऊपर चलते हैं, वृत्तखंड की तरफ चलते हैं। उदाहरण नंबर दो बहुत प्यारा उदाहरण दिया है, देखो क्या कह रहा है, ये बहुत प्यारा उदाहरण है, ये लॉन्ग वाला क्वेश्चन बनता है, इस प्रकार का क्वेश्चन जब बनेगा ध्यान से समझोगे सारे लोग। इस क्वेश्चन में इसने कहा कि आकृति ग्यारह पॉइंट छह जो हमने ये ले रखी है, क्वेश्चन के एग्जाम्पल में दी एनसीईआरटी की वही ले रखी है, वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसमें वृत्त की त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है। ये वृत्त की त्रिज्या में इक्कीस सेंटीमीटर की दी है, ठीक। कह रहा है कोण ए ओ बी एक सौ बीस डिग्री है, कोण ए ओ बी एक सौ बीस डिग्री है, ठीक। पाई का मान बाईस बटे सात लेना है। हमें वृत्तखंड का क्षेत्रफल चाहिए। कौन से वृत्तखंड का, जो ये देखो घिरा भी है यहाँ पे दिख रहा है, वृत्तखंड केवल लिखा है मतलब कि यही वाला चाहिए, लघु वाला। यहाँ से आप पहचान भी सकते हो कि सर यही वाला चाहिए, लघु वाला, ये वाला जो हमारे पास है, ये वाला वृत्तखंड हमें निकालना है, इसका क्षेत्रफल हमें निकालना है जो ऊपर रेड से। वृत्तखंड का, लघु वृत्तखंड का फार्मूला क्या है कि आप त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालो, पहले त्रिज्यखंड का, उससे आप त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस कर दो, इस त्रिभुज वाले क्षेत्रफल का माइनस कर दो और पहले त्रिज्यखंड के निकाल लो। त्रिज्यखंड से लघु ये वृत्त त्रिज्या वाला जो क्षेत्र, त्रिज्या, त्रिभुज वाला जो क्षेत्रफल है इसको माइनस कर दो तो ये निकल आएगा। तो पहले हम क्या करते हैं, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, वो आराम से निकल आएगा क्योंकि हमें पता है क्या क्या पता है। देखो इस क्वेश्चन में हमें आर भी पता है कि आर इक्कीस सेंटीमीटर है और थीटा भी पता है कि थीटा एक सौ बीस डिग्री है। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल इसी से निकल आएगा क्योंकि आर और थीटा से ही निकल आता है। तो लघु त्रिज्यखंड का मैं क्षेत्रफल लिखता हूं, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आराम से निकल आएगा। क्या होता है लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल? सर थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर, ठीक, गुणे पाई आर स्क्वायर।
थीटा हमारे पास कितना है, 120 डिग्री बटे 360। पाई की वैल्यू कितनी लेनी है, बाईस बटे सात, तो ले लो बाईस बटे सात। आर स्क्वायर कितनी है, 21 का स्क्वायर मतलब 21 गुणे 21। ये जीरो से जीरो कट गया, बारह एकम बारह, बारह तीन छत्तीस, सात त्रिक इक्कीस, तीन से तीन कट गया। इक्कीस गुणे बाईस कर लेना भाई, इक्कीस दूना होता है वैसे बयालीस, और इक्कीस दूना बयालीस और चार छियालीस, चार सौ बासठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया भाई हमारे पास चार सौ बासठ सेंटीमीटर स्क्वायर का लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। सेंटीमीटर स्क्वायर समझ रहे हो ना, क्षेत्रफल का फार्मूला स्क्वायर वर्ग में चलता है, इसलिए सेंटीमीटर है तो सब सेंटीमीटर स्क्वायर में चल रहा है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आपको त्रिभुज ए ओ बी की बात करनी है, मैं त्रिभुज एक बनाता हूं, देखो बात समझो, त्रिभुज में सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मान लो ये हमारे पास त्रिभुज है, यहां पे मैं बना देता हूं इसी के नीचे ताकि स्पष्ट दिखे सब, ठीक। ये मैंने एक त्रिभुज बना लिया, ठीक। देखो ये त्रिभुज ऐसा है, इसको बस सीधा हमने ऐसे पलटा के रख दिया, बस कोण वही है, समझ रहे हो ना कि कोण यही है, ये कोण हमारे पास 120 डिग्री, बस सीधा हमने बना लिया, इस तरीके से बना लिया, बाकी है सब चीजें वही। 120 डिग्री का ये कोण है, ये आपको पता है कि 120 डिग्री का सर ये कोण है, ठीक। त्रिभुज हमने यहाँ पर एक बना लिया, त्रिभुज जो हमारे पास केंद्र पे बना त्रिभुज है ना, जो वृत्त के अंदर बना है वही त्रिभुज है, सेम त्रिभुज, बस इसको हमने पलटा के लिख लिया ताकि आपको सामने आंखों से एकदम स्पष्ट दिखे, नहीं तो उल्टा समझना पड़ेगा, समझने में आसानी रहेगी। ये वाला हमने ऐसे बना दिया, यहाँ पर ये ए है, ये बी है और ये हमारे पास ओ है, तो ये ओ है, ठीक। ये 21 है और ये भी 21 है। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला आपको पता है क्या सर? त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। ना तो सर यहां पर हमें आधार पता है, ए बी पता है, ना ही ये ऊंचाई पता है, ठीक। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात, कुछ त्रिभुज की प्रमेय का यूज होना, मतलब त्रिभुज की कुछ प्रॉपर्टीज का यूज होना है। क्या यूज होना है कि अगर हम क्या करें, अगर हम यहां से क्या करें, इस ओ से अगर हम इस पर सामने वाली भुजा पर ऐसे लंब डालते हैं, ऐसे सीधी रेखा खींचते हैं, तो ये ए बी को दो समान भागों में विभक्त करती है। ये जो हमारे पास ए, यहाँ से डी अगर लिख लो, तो ये जो ए डी की लंबाई होगी वही डी बी की लंबाई होगी। कैसे सर, ये कैसे समान भागों में विभक्त करेगी? क्योंकि इसकी दो भुजाओं की लंबाइयां बराबर है, ये भी 21 है, ये भी 21 है, ये 21 21 थी, त्रिज्याएं थी बराबर होंगी। तो जब ये 21 21 है मतलब कि समद्विबाहु त्रिभुज है जिसकी दो भुजाएं बराबर हो। समद्विबाहु त्रिभुज की प्रॉपर्टी है कि अगर एक समद्विबाहु त्रिभुज है तो अगर वहां पर इसकी इस भुजा से हम क्या कर रहे हैं, सामने वाली भुजा पर अगर हम लंब डालते हैं तो ये दो समान भागों में विभाजित करता है। ये हमने बात पिछले भी चैप्टर में करी थी, जब त्रिभुज भी पढ़ा था वहां भी करी थी, शायद वृत्त में भी की थी, कि दो समान भागों में विभक्त करता है। मतलब डी ये होता है, ये मध्य बिंदु एकदम बीच में होता है, सीधी सी बात ये है। अब अगर हम ये लंब डालेंगे तो ये कोण कितना हो जाएगा, 90 डिग्री का, इधर वाला भी 90 डिग्री का, मतलब ये भी एक समकोण त्रिभुज बन गया है, ओ डी बी और ओ डी ए दोनों समकोण त्रिभुज बन गए, ये 90 डिग्री हो गया।
ठीक, ये पूरा 120 था, ठीक, पूरा कितना था 120, तो ये वाला कोण कितना बचा 120 है, आधा आधा बचा, ये 60 डिग्री का बचा, और ये भी कितना बचा, ये भी सर 60 डिग्री का बचा, क्योंकि पूरा सर 120 डिग्री था, आधा आधा कितना बचा सर 60 60 डिग्री का कोण बचा। ये बात दोनों सब लोगों को स्पष्ट है ना, ये बात क्लियर है ना कि ये जो समझाई, क्योंकि यही मेन बात है, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है, स्पष्ट दिख रही है सबको, देख लो एक बार, सब लोग आसानी से देख लो, कोई दिक्कत नहीं। मैंने क्या किया एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, ये बात समझ में आ गई, बाकी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, इसको हटा देते हैं। हमने क्या किया, सिंपल यहां से एक लंब डाला सामने वाली भुजा पर, दोनों भागों में समान विभक्त हुआ। क्यों उस बीच में ही क्यों कर पड़ा, क्यों सर ये समान भागों में विभक्त हुआ, क्योंकि ये 21 है, ये 21, अगर ये दो भुजाएं बराबर हैं, मतलब समद्विबाहु त्रिभुज है, दो भुजाएं बराबर है, और उसमें अगर लंब ये सामने भुजा पर पड़ता है तो ये दो समान भागों में विभक्त करता है। डी हमारे पास हमेशा मध्य बिंदु होता है, तो ये लंबाई और ये लंबाई बराबर होगी, और इससे लंब डालने से हुआ ये कि ये समकोण त्रिभुज बन गए दो। तो एक समकोण त्रिभुज कोई भी ले लो, चाहे ये वाला ले लो चाहे ये ले लो, हमें ये 60 डिग्री पता है, ये 21 पता है, हमें यहाँ पर त्रिकोणमिति का उपयोग करना पड़ेगा। ट्रिग्नोमेट्री के बगैर आप सॉल्व करने बैठोगे तो नहीं तो आपको त्रिभुज की सर्वांग क्षमता लगानी पड़ेगी, उससे आसान तरीका करते हैं, त्रिकोणमिति बहुत आसान तरीके से सॉल्व कर देगी। यहाँ त्रिकोणमिति लगा लेते हैं, क्या कि आपके पास एक कोण है, ये थीटा है, ये आपको पता है 90 डिग्री के सामने वाली भुजा होती है कर्ण, ठीक, ये चीजें सब आसान है आपके लिए कि सर ये तो है कर्ण, ठीक, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा हो गई कर्ण, इस थीटा के सामने वाली भुजा हमारे पास, इस थीटा के सामने वाली भुजा हमारे पास हो गई लंब, और ये हमारे पास हो गई आधार, ठीक, ये बात क्लियर है ना सभी को कि थीटा के सामने वाली भुजा हमारे पास लंब, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा होती है कर्ण, थीटा हमारे पास ये साइन सिक्सटी हम ले रहे हैं इसलिए थीटा ये, तो थीटा के सामने वाली भुजा लंब, ये 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, ये वाली हमारे पास हो गई आधार। साइन सिक्सटी लगाएंगे तो लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, तो लंब हम निकाल लेंगे। कॉस सिक्सटी लगाओगे तो आधार बटे कर्ण, तो आधार निकाल लोगे क्योंकि आपके पास थीटा है और एक भुजा है। मैं देखो समझाता हूं आपको, मैंने यहां से क्या किया, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मैंने लिखा त्रिभुज, कौन से त्रिभुज से, त्रिभुज ओ डी बी से, त्रिभुज ओ डी बी से, ठीक, क्योंकि आप जानते हो लाल बटे कक्का होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात। अगर तुम्हें कर्ण पता है, कोण थीटा पता है, तो आप लंब निकाल सकते हो साइन सिक्सटी लगा के। अगर तुम्हें कर्ण पता है, थीटा पता है, तो आधार बटे कर्ण कॉस थीटा लगा के आधार निकाल सकते हो, ठीक। मैं चलता हूं यहां से, देखो, अरे भाई इसको हटाओ, मैंने लिखा साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी बराबर होता है सर लंब साइन थीटा लिख देते हैं पहले। साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण। मैं पूरा ही लिख देता हूं ताकि आप आराम से कर लो, सारी चीजें समझ लो। साइन सिक्सटी बराबर हो जाएगा, लंब हमारे पास कितना है, लंब सर हमें निकालना है, ये बी डी मान लो हमें निकालना है, लंब हमने लिख दिया बी डी, ये हमें निकालना है। कर्ण हमारे पास कितना है, कर्ण सर हमारे पास इक्कीस है, तो इक्कीस रख दो। साइन सिक्सटी कितना होता है, रूट तीन बटे दो इक्वल टू, ठीक, यहां से मैंने लिखा साइन सिक्सटी बराबर होता है रूट तीन बटे दो, ये हमारे पास हो गया बी डी बटे इक्कीस। तो यहां से तुमने बी डी निकाल लिया, बी डी बराबर कितना आ गया, बी डी बराबर आ गया इक्कीस, इधर चला गया इक्कीस रूट तीन बटे दो सेंटीमीटर। ये हमारे पास बी डी की लंबाई निकल आई। सेम ऐसे हम क्या करते हैं, कॉस सिक्सटी एक बार लगा लेते हैं, कॉस थीटा लगा देते हैं, तो आधार भी निकल आएगा। आधार निकल आएगा तो ये निकल आई, ऊंचाई निकल आएगी, लंब निकल आया मतलब कि ये नीचे वाला हमारे पास निकल आएगा। तो सिंपल हमारे पास क्या करो, अब एक बार कॉस सिक्सटी लगा दो, तो कॉस थीटा बराबर लिखते हैं, कॉस थीटा बराबर आधार बटे कर्ण। आधार हमारे पास है क्या, आधार हमारे पास है ओडी बटे कर्ण, कर्ण हमारे पास है इक्कीस, यहाँ लिख देते हूँ पहले ओबी, कॉस सिक्सटी हो गया, ओडी हमें निकालना है और ओबी तुम्हारे पास कितना है, ओबी तुम्हारे पास इक्कीस है, कॉस सिक्सटी होता है वन बाई टू, ये हो गया ओडी बटे इक्कीस, तो ओडी बराबर आ गया इक्कीस बटे दो सेंटीमीटर। अब तुम्हारे पास सब कुछ है, तुम्हारे पास बीडी है तो आप आराम से, अगर तुम्हारे पास बीडी है तो आराम से तुम क्या निकाल सकते हो, बीडी है तो आप ए बी निकाल सकते हो। ए बी हमारे पास क्या है, ए बी आ जाओ, ए बी हमारे पास आधार है। हमें क्या क्या चीजें चाहिए, देखो अब ध्यान से देख लो एक बार, हमें क्या क्या चाहिए, हमें ये लंब चाहिए यहां से ये, ठीक, और ये हमारे पास ये आधार चाहिए, ये ऊंचाई चाहिए, लंब क्या, ये ऊंचाई चाहिए और ये हमें आधार की लंबाई चाहिए। आधार है क्या पूरा ए बी, ए से बी, हमने बी डी निकाली, ये जितनी है इतनी है। अगर ये हमारे पास इक्कीस रूट तीन बटे दो है तो आप आराम से लिख सकते हो, मैं इधर से इसको हटा देता हूं, नेक्स्ट पेज पे लिखता हूं। मैं अगर ए बी लिखूं, ए बी, तो ए बी क्या होगी सर, ए बी बराबर होगा, आपको पता है A D plus B D, और बी डी ये हमारे पास ये ए डी के बराबर है, मतलब टू ऑफ बी डी हो जाएगा। ए बी जो होगा वो दो गुणे बी डी के बराबर होगा। आपने बी डी निकाल लिया है क्योंकि दोगुने के बराबर है। बी डी क्या आया था सर, इक्कीस रूट तीन बटे दो, इक्कीस रूट तीन बटे दो, तो दो से दो कट गया, तो ए बी तुम्हारे पास आ गया। जो ए बी है वो हमारे पास है क्या, एक प्रकार से आधार है त्रिभुज के लिए। कौन से त्रिभुज के लिए सर? ओ ए बी में, यहाँ पे ऊपर लिख देते हैं त्रिभुज। अब हम आ जाते हैं ओ ए बी नहीं, त्रिभुज हमारे पास, हाँ ओ ए बी बोल सकते हो, ए बी ओ बोलो या ओ ए बी बोलो, पूरे त्रिभुज में हम बात कर रहे हैं ओ ए बी से, ठीक। तो आधार हमारे पास कितना आ गया, इक्कीस रूट तीन, और आपके पास ऊंचाई है ही, ऊंचाई कौन सी है, ऊंचाई आप देखो ये ऊंचाई हमारे पास सर ये है, ओ से ये डी तक की जो पड़ी दूरी है ओ डी, तो ओ डी हमने निकाल रखा है, ओ डी कितनी है यहाँ पे लिख देते हैं ओ डी जो हमारे पास है ऊंचाई, तो ऊंचाई हमारे पास कितनी है इक्कीस बटे दो सेंटीमीटर, ठीक। अब हमारे पास आधार भी है, ऊंचाई भी है, आप त्रिभुज का क्षेत्रफल लगाओगे सीधे आंसर आ जाएगा। आपने लगाया त्रिभुज किसका, ओ ए बी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, तो हमारे पास क्या आ जाएगा एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई, तो एक बटे दो आधार हमारे पास कितना आया, आधार हमारे पास आया इक्कीस रूट तीन, ऊंचाई हमारे पास आई इक्कीस बटे दो, तो ये इक्कीस इकसाम हो गया चार सौ इकतालीस रूट तीन, दो दूना चार सेंटीमीटर, ये हमारे पास आ गया त्रिभुज का क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक। ये त्रिभुज का क्षेत्रफल आ गया। ऊपर हम पहले निकाल चुके हैं लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, आप लघु वाले त्रिज्यखंड से ये त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस कर दो, आपको वृत्तखंड का क्षेत्रफल मिल जाएगा। अब यहाँ पर आप लिखोगे आंसर अपना, क्या आंसर होगा, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, लिख दो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। पूरा मैं डिटेल में लिख रहा हूं जैसा आपको लिख के आना है एग्जाम में पूरे मार्क्स के लिए। माइनस क्या हो जाएगा, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल के हम ये त्रिभुज ए ओ ए बी का क्षेत्रफल माइनस कर देंगे, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल। लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आपने पीछे निकाला था चार सौ बासठ आया था ये, और इससे आपने माइनस कर दिया ये चार सौ इकतालीस रूट तीन बटे दो, चार बटे चार सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको हल नहीं करना है, बस यहीं पे छोड़ देना, आंसर पूरा मार्क्स मिलेगा। क्या ही हल करोगे इसमें, बहुत ज़्यादा चार सौ बासठ है उधर चार सौ इकतालीस नहीं हल होगा, कुछ भी नहीं, रूट थ्री का मान भी नहीं दिया है यहाँ पर, कुछ नहीं, तो बस यहीं पे छोड़ देना, यही आपका राइट आंसर है। चार सौ बासठ माइनस चार सौ इकतालीस रूट तीन बटे चार, दैट्स योर राइट आंसर. आप आराम से यहाँ पे छोड़ के आ सकते हो, प्रूव हो जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये क्वेश्चन, अगर किसी को कम समझ में आया तो दोबारा जरूर बैक करके एक बार रिपीट करना, पूरा क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। वैसे मैंने डिटेल में ही सारा समझाया है कि पहले आप लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालोगे, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना आसान था, बस ये त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना टफ था। उसके लिए ये पूरी हमें माथापच्ची करनी पड़ी कि इस त्रिभुज में हमें ये समद्विबाहु दिखाना पड़ा, ये भुजा हमारे पास दिखानी पड़ी कि ये आधी है, ये भी बराबर होगी, तो ये हमें अलग से समकोण त्रिभुज लेके साइन और कॉस लेके ये भुजाएँ निकालनी पड़ी, आधार और लंब। जब आधार और लंब निकल आएगा तो आप इस त्रिभुज के माध्यम से ये लंबाई निकाल लेंगे, ये निकाल लेंगे और ये निकाल लेंगे, ये वही है इसकी ऊंचाई, ये आपके पास आधार ए भी मिल ही जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आप आराम से सॉल्व कर लोगे। ठीक है, क्लियर? चले आगे। तो इस क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट। हमने वही क्वेश्चन लिए हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पूछेंगे, लॉन्ग के क्वेश्चन है ये। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, कह रहा है दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर एक समकोण अंतरित करती है, निम्नलिखित में त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है। यहां से भी एक नया कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा। देखो एक हमारे पास वृत्त है, ये हमने वृत्त ले लिया, इस वृत्त की त्रिज्या हमारे पास दस सेंटीमीटर की है, इसकी कोई जीवा है, जीवा हमने मान ली, कुछ भी मान लो, जीवा कहीं भी हो सकती है, ये हमने जीवा मान ली, ये दिखता है पेन, येलो से बना दूं, मान लो हमने ये जीवा मान ली कि ये हमारे पास जीवा है, ठीक, कहीं भी हो सकती है, जैसा आपको सही लगे, मान लो यहाँ पे जीवा हमने मान ली, ठीक। ये हमारे पास क्या है, वृत्त का केंद्र है, केंद्र तो कुछ अलग ही जगह जा रहा है, ये मान लिया वृत्त का केंद्र है, ठीक। ये जीवा थी, हमने क्या किया, जीवा के दोनों बिंदुओं को इससे मिलाया, ठीक, हमने ये दोनों बिंदुओं को मिला दिया। ये आपको पता है कितनी है, दस सेंटीमीटर है, ये भी दस सेंटीमीटर है, ये हमारे पास ओ केंद्र बिंदु है, ये ए भी हमने जीवा मान ली, जितनी चीजें दी गई थी उतनी हमने लिख ली। समकोण अंतरित करती है, ये केंद्र पर जो कोण बना है ना, ये समकोण अंतरित करती है, ये कोण जो है ये 90 डिग्री का है, ये बात इस प्रकार से है, ठीक। अब आगे आओ, कह रहा निम्नलिखित में क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, लघु त्रिज्यखंड निकालना है और दीर्घ वृत्तखंड का तेज मतलब वो निकालना है। फिर से वही बात, लघु वृत्तखंड निकालना है तो हमें वही काम करना पड़ेगा कि सर हम पहले लघु त्रिज्यखंड का वृत्तखंड का अगर क्षेत्रफल समझो तो ये बात कह रहा है कि ये निकालो, ये वाला एरिया, ठीक, ये क्षेत्रफल निकालना। दीर्घ वृत्तखंड आप जानते हो कि इसका पूरे का क्षेत्रफल निकालना होगा, वही आपके संगत दीर्घ वृत्तखंड होगा, ठीक। कैसे निकलेगा क्या सर, फिर से यही पूरी रामायण करनी पड़ेगी त्रिभुज, क्योंकि यहाँ पर फिर से हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल चाहिए होगा ओ ए बी का। मान लो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तो हम निकाल लेंगे, लेकिन ओ ए बी का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा? मान लो हम त्रिभुज का क्षेत्र, पहले हम त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तो निकालते हैं क्योंकि वो तो हमें निकालना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। क्या क्या है हमारे पास, हमारे पास थीटा बराबर है 90 डिग्री और आर बराबर है 10 सेंटीमीटर, ये त्रिज्या ही है, ये त्रिज्या ये थीटा है, तो लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तो निकल आएगा, वो निकाल के रख ही लो क्योंकि उसकी तो जरूरत पड़ेगी। उसी से हमारे पास ये त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस होगा, त्रिभुज का जब आएगी तो उससे समझेंगे कि कैसे निकलेगा लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल।
तो मैं निकालता हूं लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, ये होता है पाई थीटा बटे थीटा बटे 360 गुणे पाई आर स्क्वायर गुणे पाई आर स्क्वायर. तो थीटा हमारे पास कितना है 90, ये कितना है 360, पाई मतलब कितनी वैल्यू रखनी है 3.14, आर स्क्वायर मतलब हो गई 10 का स्क्वायर, मतलब 10 गुणे 10, नब्बे, नौ चौको छत्तीस, दस दस सौ, तो तीन सौ चौदह बटे चार, मतलब कि आ जाएगा चार सत्ते अट्ठाईस बचा तीन, चार अट्ठी बत्तीस बचा दो, चार पंचे बीस, ऐसा कुछ आ जाएगा। अठहत्तर पॉइंट पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, इस प्रकार की कुछ वैल्यू आ जाएगी। ठीक, देख लेना कैलकुलेशन एक बार। अब बात आती है फिर से त्रिभुज पर। सर लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल में कोई समस्या नहीं थी, वो हमने निकाल लिया। वृत्त, अब बात आती है वृत्त पर। ठीक, अच्छा वृत्त में अगर एक बात करो, जो ये हम त्रिभुज को पहले समझते हैं कि त्रिभुज क्या है। एक बात समझो, इंपॉर्टेंट बात, मैंने ये डायग्राम क्यों समकोण त्रिभुज का लिया, ये मैंने ए बी सी एक त्रिभुज ले लिया, ठीक, ए बी सी नहीं, इसको मान लो कुछ और नाम दे देते हैं, हाँ ठीक है, ओ ए बी। देखो कैसे, बात समझो, ये कोण कितना है 90 डिग्री का, ध्यान समझना, ये कोण कितना है 90 डिग्री का, मतलब कोण ओ जो है वो 90 डिग्री का है। तो ये वाला जो त्रिभुज है ये समकोण त्रिभुज हो गया, क्योंकि कोण इसका एक 90 डिग्री का। समकोण त्रिभुज की परिभाषा यही है कि जिस त्रिभुज का एक कोण 90 डिग्री होता है वो समकोण त्रिभुज होता है। ये कोण 90 डिग्री का है, मतलब इसका जो डायग्राम होगा, इसको अगर हम बनाना चाहें, ये तो ऐसा हमें दिख रहा है कि इसमें नहीं दिख रहा है कि समकोण है, लेकिन है ये आखिर में समकोण त्रिभुज ही। समकोण त्रिभुज जो है ये इस प्रकार से है, जिसमें ओ कोण जो है ये 90 डिग्री है और ए बी हमारे पास 90 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या होती है, कर्ण। ये तो होती है सर हमारे पास कर्ण। हमें त्रिभुज के क्षेत्रफल के लिए क्या चाहिए होता है सर, हमें आधार चाहिए होती है और ऊंचाई। तो यहां पर ओ ए जो है वो हमारे पास 10 सेंटीमीटर है, ये भी हमारे पास 10 सेंटीमीटर है, और जो ओ बी है ये भी हमारे पास 10 सेंटीमीटर है, ये भी हमारे पास 10 सेंटीमीटर है। मतलब आधार भी हमें दिया गया है इनडायरेक्टली, ऊंचाई भी दी गई। ये 10 सेंटीमीटर एक प्रकार से हमें क्या दी गई है, ऊंचाई। ये हमें एक प्रकार से 10 सेंटीमीटर क्या दिया गया है, आधार। तो यहां पर सर इनडायरेक्टली उसने समकोण त्रिभुज के माध्यम से ये हमें आधार और ऊंचाई दे दी, उसने निकालने को नहीं कहा, इसमें निकालना नहीं पड़ेगा हमें, क्योंकि हमें समकोण त्रिभुज दिया है। और ये समकोण त्रिभुज अगर, क्योंकि वहां पर हमें नहीं पता था ये त्रिभुज कौन सा है, ये कोण 120 डिग्री का बनना था, मतलब 120 डिग्री का बनना था तो, तो समकोण है ही नहीं, मतलब 120 डिग्री के बनने में। तो यहां पर हमें ये काम करना पड़ा कि हमें आधार भी निकालना पड़ा और ये, ये आधार भी निकालना पड़ा और ये ऊंचाई भी निकालनी पड़ी, ये आधार भी निकालना पड़ा, ये ऊंचाई भी निकालनी पड़ी। लेकिन यहां पर सर हमें पता है कि ये 90 डिग्री का है तो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण होती है, तो हमें इस ए बी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, हमें तो आधार चाहिए और ऊंचाई चाहिए। तो आधार और ऊंचाई दोनों 10 और 10 है, तो आप त्रिभुज का क्षेत्रफल आराम से लिख सकते हो। अब यहां पर मैं लिखता हूं त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल आप आराम से निकाल सकते हो, क्या होता है, वन अपॉन टू आधार इंटू ऊंचाई। तो ये बात इसमें इंपॉर्टेंट थी कि एक बटे दो, आधार भी हमारे पास दस है, ऊंचाई भी दस है, तो आपको पता है दस दाम सौ मतलब कि पचास सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। ये आपके पास क्या आ गया, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकल कर आ गया। अब आप त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल से त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस कर दोगे, आराम से आपको मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख रहा है कि जो ये हमारे पास लंब वाली भुजा, यही तो ऊंचाई होती है, लंबी ऊंचाई होता है, ये आपको पता ही है। बस ये इंपॉर्टेंट बात थी कि अगर कोण 90 डिग्री का दे दे तो ये स्पेशल केस बन गया। यहाँ पर लंब और आधार में डायरेक्टली पता होते हैं, जो ये त्रिज्याएँ होती हैं वही लंब और आधार होते हैं, ये तो कर्ण हो जाती है क्योंकि 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, और कर्ण की हमें जरूरत नहीं, हमारा इन्हीं दोनों से काम हो जाएगा, तो ये निकालना ही नहीं पड़ेगा। यहाँ हमें निकालना था क्योंकि यहाँ पर ये हमारे पास क्या था, ये हमें नहीं पता था, ये तो हमारे लिए आधार था, तो यहाँ तो हमें निकालना ही पड़ेगा, तो बिना आधार के हम नहीं निकाल सकते, यहाँ पर ये आधार है ही नहीं, केस है ही नहीं है। ठीक है, चले आगे। अब यहाँ पर लिख देते हैं सीधे, हमें क्या निकालना है, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल चाहिए, लिख दो पहला पार्ट, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या आया था, अठहत्तर दशमलव पांच सेंटीमीटर स्क्वायर माइनस पचास, चेक कर लेना एक बार, यही है कैलकुलेशन, जरूर एक बार देख लेना। अठहत्तर से चला गया अट्ठाईस दशमलव पांच सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। अगर तुम्हें दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल चाहिए तो आपके पास पता है पूरे वृत्त का, आपको आपने लघु त्रिज्यखंड का निकाल ही लिया है, पाई आर स्क्वायर से पूरे वृत्त का निकाल लोगे। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, अच्छा लिख दे, वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. ठीक, तो पाई की वैल्यू हमारे पास क्या है, बाईस बटे सात। ठीक, आर हमारे तीन दशमलव एक चार लेनी है तो तीन दशमलव एक चार ले लो। आर की वैल्यू हमारे पास कितनी है, दस और दस चौदह, ए दस और दस, तो ये हो जाएगा तीन सौ चौदह सेंटीमीटर स्क्वायर। ये पूरा वृत्त का क्षेत्रफल है। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल। दूसरा आ जाओ, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, वृत्त का क्षेत्रफल माइनस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। वृत्त का क्षेत्रफल हमारे पास कितना आया, तीन सौ चौदह, लघु का कितना आया था अठहत्तर दशमलव पांच, माइनस कर लेना वही आंसर है।
That's your answer. ठीक, क्लियर? आंसर आपके पास आराम से निकल आएंगे, बस थोड़ी सी आसानी की बात थी, थोड़ा सा समझने की बात थी, बाकी आप आराम से निकाल सकते हो। ठीक है, क्षेत्रफल निकालने थे, आराम से आपने क्षेत्रफल सारे निकाल लिए। अब चलते हैं इसी का अगला पार्ट है पांचवा। यहाँ पर हमें क्या है, चाप की लंबाई निकालनी थी, इसलिए ये क्वेश्चन लिया है। चाप की लंबाई वाला अभी क्वेश्चन नहीं किया, जो मैंने नहीं बताया था स्टार्टिंग में फार्मूला, कहाँ पे ये कि चाप की लंबाई निकालनी होगी तो यहाँ परिमाप लेना पड़ेगा, बाकी ये फार्मूला ये चीज सेम है। यहाँ पे एरिया होता है तो क्षेत्रफल, यहाँ पे परिमाप होता है तो लंबाई निकलती है। ठीक, उसी की बात करते हैं, पांचवा क्वेश्चन और करते हैं। कह रहा है त्रिज्या 21 सेंटीमीटर वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है। मान लो हमारे पास कोई वृत्त हम फिर से लेते हैं, वृत्त हमने लिया, ठीक, इस वृत्त में कह रहा है कि केंद्र एक चाप है, 21 सेंटीमीटर के हमारे पास वृत्त वाला है, वृत्त का एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है। ये केंद्र है, ये हमारे पास केंद्र है, केंद्र पर जो कोण अंतरित हो रहा है वो 60 डिग्री का अंतरित हो रहा है, किसके माध्यम से, इस चाप के माध्यम से। चाप कहाँ है, ये चाप है, ये चाप, इस चाप की बात कर रहा है। ये चाप हमने मान लिया ए बी, ये चाप हमने ए बी मान लिया। इस ए बी चाप की हमें लंबाई निकालनी है, एक प्रकार से ये निकालना है। ठीक, ये लंबाई हमें ए बी निकालनी है। ठीक, तो ए से हमने बी को मिला लिया, कोई दिक्कत नहीं। ये 60 डिग्री है, केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करती है। ये ए बी की लंबाई हमें यहां पर ज्ञात करनी है, इस चाप की लंबाई ज्ञात करेंगे। ठीक, 60 डिग्री का कोण दिया गया है, 21 सेंटीमीटर हमें त्रिज्या भी पता है, तो आपके पास फार्मूला ही चाप की लंबाई का। मान लो आपको चाप की लंबाई चाहिए, ठीक, अगर तुम्हें चाप की लंबाई चाहिए, ये 21 सेंटीमीटर है तो ये भी 21 ही होगी, मैं लिख लेता हूं ताकि आपको आगे काम आएगी अभी। ठीक, चाप की लंबाई हमारे पास फार्मूला होता है थीटा बटे 360 गुणे टू पाई आर हो जाता है। यहाँ पे परिमाप ले लेते हैं बस क्षेत्रफल की जगह, तो क्या हो जाएगा, थीटा हमारे पास है 60, ये 360 है, पाई की वैल्यू दी है कुछ तो बाईस बटे सात ले लो, नहीं दिए तो बाईस बटे सात लो, आसानी रहती है। ठीक, टू भी लगा लो भाई, टू नहीं लगाया, दो गुणे पाई की वैल्यू बाईस बटे सात और आर की वैल्यू कितनी है 21 का स्क्वायर, मतलब टू पाई आर ही तो रहता है, इक्कीस गुणे केवल इक्कीस ही रहेगा, सात त्रिक इक्कीस, जीरो से जीरो कट गया, छह चरंग छत्तीस, तीन एकम तीन, तीन दूना छह, दो से दो कट गया, बचा केवल बाईस। चाप की लंबाई आ गई बाईस सेंटीमीटर। ठीक, क्लियर। हमने क्या किया, सिंपल लगाया थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे में हमने लगाया टू पाई आर, साठ बटे हमारे वो हमारे पास हो गया साठ बटे तीन सौ साठ गुणे टू पाई आर. ठीक, आर की वैल्यू इक्कीस थी तो सात त्रिक इक्कीस, छह रंग छत्तीस हो गया, ठीक है, तीन दूना छह, दो से दो कट गया, सब बच गया, बाईस सेंटीमीटर आ गया। अब क्या करना है, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है। वही लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल चाहिए एक प्रकार से। ये हो गया फर्स्ट पार्ट। सेकेंड पार्ट, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तुम कैसे निकालोगे? लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला आपके पास फिर से है, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर हो जाता है इस बार बस। तो थीटा हमारे पास फिर से वही तीन सौ साठ, पाई हमारे पास बाईस बटे बाईस बटे सात हो जाएगा और आर स्क्वायर इस बार इक्कीस बटे गुणे इक्कीस हो जाएगा। ये जीरो से जीरो, छह चरंग छत्तीस, ठीक, सात त्रिक इक्कीस, तीन दूना छः, दो से इसको काट दिया ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस होता है, फिर ग्यारह एकम ग्यारह आ गया और ग्यारह दूना बाईस, एक तेईस हो गया, तो दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। ठीक, कैलकुलेशन भाई चेक करते रहना जैसा मैं बोल रहा हूँ, कहीं मिस्टेक हो तो सही करते रहना, साथ साथ कैलकुलेशन तुम लोग भी करते रहना। ठीक है, तो एक प्रकार से हमने ये चाप की लंबाई भी निकाली, ये ए बी लंबाई हमारे पास आ गई। ये लंबाई कितनी थी हमारे पास जो पहले निकाली थी, बाईस सेंटीमीटर जो हमारे पास निकल के आई थी। वैसे इसका कोई यूज नहीं है यहाँ पर, बस आपको पता होना चाहिए कि चाप की लंबाई बाईस सेंटीमीटर आ गई। और ये जो क्षेत्रफल था, ये पूरा क्षेत्रफल लघु त्रिज्यखंड के द्वारा जो ये मतलब इस चाप के द्वारा जो गिरा क्षेत्रफल था वो लघु त्रिज्यखंड बनेगा ये वाला। तो लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल भी हमने निकाल लिया दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। बात आती है तीसरे पार्ट में, कह रहा संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करो। जो ये जीवा बनी ना, ये ए बी, ये जीवा में जब ए से बी, जब चाप वाले दोनों बिंदुओं को मिलाया तो ये जो जीवा बनी ए बी, अब इसमें लघु वृत्तखंड जो बन गया ये नीचे वाला, इसका तुम्हें क्षेत्रफल निकालना है। फिर से वहीं पर बात फंस गई कि सर हम त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तो निकाल चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं लघु त्रिज्यखंड का, अब हमें चाहिए फिर से त्रिभुज का क्षेत्रफल, क्योंकि ये तो हम निकाल चुके हैं। अब त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल अगर मिल जाए तो वृत्त जो लघु ये त्रिज्या का क्षेत्रफल अगर, ये त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर हमें मिल जाए तो लघु त्रिज्यखंड से ये त्रिभुज का क्षेत्रफल हम निकाल लेंगे तो ये बच जाएगा केवल। फिर से त्रिभुज पे बात आ, आ गई ओ ए बी त्रिभुज पे। फिर से त्रिभुज देखो, त्रिभुज में फिर से एक, एक इंपॉर्टेंट बात सीखने को मिलेगी तुम्हें। ये हमारे पास त्रिभुज ओ ए बी है, मैंने ये त्रिभुज बनाया ओ ए बी, ध्यान से देखना त्रिभुज ओ ए बी को, इसमें तुम्हें क्या क्या चीजें ज्ञात हैं वो लिख लो। हमें सर ये ज्ञात है, ऐसा क्यों लग रहा है कि ये सही नहीं है, ठीक, ये हो गया मान लो। ओ ए बी, ये मैंने बड़ा बना दिया अंदर, ये वाला उठा के ये बना दिया है। इसमें तुम्हें पता है कि ये 21 है, ये भी 21 है, ये पता है 60 डिग्री है। बात समझना, दो स्पेशल केस है, एक 90 डिग्री का स्पेशल केस हमने देखा था कि 90 डिग्री में जो दो दो भुजा, ये त्रिज्याएं जो दी होती है वही हमारे पास आधार होती है, वही हमारे पास एक लंब होती है। मतलब त्रिज्या तो दोनों सेम होगी, तो किसी को भी तुम आधार मान लो, किसी को ऊंचाई मान लो, आराम से त्रिभुज का क्षेत्रफल निकल आता है। चाहे ये मान लो उधार, चाहे ये ऊंचाई मान लो, चाहे ये ऊंचाई मान लो, ये आधार मान लो, ये आराम से त्रिभुज का क्षेत्रफल दे देती है। जब कोण 90 के अलावा कुछ होता है तो दिक्कत करता है। 90 के अलावा 60 में भी एक स्पेशल केस होता है कि अगर ये 60 है, अगर केंद्र पर अंतरित कोण तुम्हें 60 डिग्री दिया है, आपको ये बात मैंने प्रमेय एक समझाई थी कि अगर ये आमने सामने की भुजाएं इक्वल हैं तो इसके सामने का कोण ये और इसके सामने का कोण ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। ये कोण और ये कोण इक्वल हो जाएंगे क्योंकि इसके सामने का कोण ये होगा, इस भुजा के सामने का कोण ये होगा, क्योंकि ये भुजाएं हमारे आपस में इक्वल है। तो अगर मैं इसको यक्स मान लूं कि ये कोण एक्स है तो ये भी एक्स होगा। अब आपके त्रिभुज के तीनों कोणों का योग पता है, मैं लिखता हूं त्रिभुज ओ ए बी से आपको क्या पता है कि सर त्रिभुज के तीनों कोण जो होते हैं x plus x, x plus x plus sixty, ये तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ये कितना हो गया टू एक्स, साठ को उधर ले गए तो 180 माइनस साठ हो गया, तो टू एक्स बराबर कितना आ गया, ये हो गया हमारे पास 120 डिग्री। तो x बराबर कितना आ गया 60 डिग्री, दो से भाग किया 60 डिग्री आ गया। इससे क्या तुम्हें मिला, इससे तुम्हें यह मिला कि सर जो ये हमारे पास 60 डिग्री का कोण अगर केंद्र पर दिया गया है तो ये वाले कोण जो होंगे ये भी 60-60 डिग्री के होंगे, और 60-60 डिग्री का होने का मतलब है कि ये त्रिभुज जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, समबाहु त्रिभुज होगा। सीधी सी बात ये निकली कि सर ये जो त्रिभुज होगा वो समबाहु त्रिभुज होगा। क्या होगा, समबाहु त्रिभुज। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर तुम्हें केंद्र पर अंतरित कोण 60 डिग्री का तुम्हें दे दिया है उसने, तो सीधी सी बात ये हो गई कि दो भुजाएं तुम्हारे पास ये सेम होंगी क्योंकि त्रिज्याएं हैं, ये 21 है 21 है तो इसके कोण सामने ये वाला, इसके सामने वाला कोण ये, ये दोनों कोण इक्वल होंगे। ये 60 है, ये x है, ये x है, तो तीनों मिलकर 180 डिग्री, x की वैल्यू भी 60 आएगी, ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा, ठीक। और समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है, इसका जो क्षेत्रफल होता है उसका डायरेक्टली फार्मूला है तुम्हारे पास, रूट तीन बटे चार भुजा स्क्वायर। नहीं याद है तो याद कर लो, मैंने क्विज में भी एक क्वेश्चन कराया था जब लाइव क्लास में कि रूट तीन बटे चार भुजा स्क्वायर इसका क्या होता है, क्षेत्रफल होता है। वो इसी चैप्टर का है सब जो क्विज एक प्रकार से। तो रूट तीन बटे चार भुजा स्क्वायर इसका क्षेत्रफल होता है। अब आप आराम से निकाल सकते हो त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल क्या होता है, ये सर होता है रूट तीन बटे चार भुजा स्क्वायर।
भुजा आपको पता है कितनी है, जो हमारे पास 21 सेंटीमीटर, भुजाएं भी सारी इक्वल होती है, ये भी 21 सेंटीमीटर होगी। तो ये हमारे पास हो गया भुजा स्क्वायर मतलब 21 गुणे 21, ठीक। तो ये आ गया 441 रूट तीन बटे चार, ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर में। आ गया एओबी का क्षेत्रफल। अब तुम्हें पता है कि कैसे निकालना है लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल या वृत्तखंड का क्षेत्रफल। लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल अब आप आराम से लिख सकते हो, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल होगा त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कहाँ है? ये 331 सेंटीमीटर स्क्वायर। सर यहाँ से इसको माइनस कर लेना, 331 माइनस का इसको लिख लेना 441 गुणे रूट तीन बटे चार सेंटीमीटर स्क्वायर। सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं, यही आंसर है आपका, ठीक है। आंसर बस कैलकुलेशन चेक कर लेना, जो पिछली कैलकुलेशन है वो सही है या नहीं, आप सही कर लेना उसी के अकॉर्डिंग। गलती हो सकती है कहीं पे कैलकुलेशन में, कैलकुलेशन चेक कर लेना, लेकिन मेथड यही सेम है और सबसे इजी मेथड से सॉल्व हो रहा है ये क्वेश्चन। इससे ज्यादा इजी मेथड नहीं हो सकता, चाहे इस क्वेश्चन का हो चाहे इस क्वेश्चन का। प्रॉपर इजी मेथड है। पांचवा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वजह से हैं क्योंकि सारे स्पेशल केस के हैं कि जो त्रिभुज अंदर बनना है वो कुछ स्पेशल त्रिभुज अंदर बनना है। ऐसा नहीं है कि हमें सब में वन अपॉइंट टू आधार इंटू ऊंचाई ही लगानी है, कुछ में आसानी से काम हो जाएगा, बस हमें पहचानना आना चाहिए। क्लियर है यहाँ तक सभी को बात? कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक? चले आगे। अब एक क्वेश्चन ये वाला और अच्छा क्वेश्चन है, आठवां क्वेश्चन। अभी करेंगे और क्वेश्चन, नवा भी करेंगे, सारे मैं लाया लाया हूँ क्वेश्चन। क्वेश्चन तो मैं सारे ले आया हूँ कि सारे लॉन्ग वाले मैं तुम्हें करा दूं। जब एक ही एक्सरसाइज है तो कर लो सारे क्वेश्चन, क्या दिक्कत है यार, मैं सारे करा दूंगा, मैं कुछ भी नहीं छोड़ूंगा, सारे लॉन्ग क्वेश्चन करा दूंगा ताकि आप एक भी क्वेश्चन अगर आपके पास नहीं है तो प्रॉपर उसी मेथड से करा दूंगा जैसे आपको एग्जाम में लिखना है। सेम डिट्टो एग्जाम में ऐसे लिख के आना है, फुल मार्क्स मिलेंगे सभी को, ठीक है। समझ में आ रहा है सभी को यार? कोई डाउट तो नहीं चल रहा यार किसी को? सबको क्लियर है ना? चले आगे। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन की बात करें आठवें की, तो कह रहा है कि 15 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार घास के मैदान के एक कोने पर लगे खूंटे से एक घोड़े को 5 मीटर लंबी रस्सी में बांध दिया गया है, फिगर के अनुसार। ये इस प्रकार सा कुछ है, इसको मैं बनाऊं, मैं भी बना लेता हूं। देखो एक मान लो हमारे पास क्या है, एक ऐसे वर्ग है, ठीक। इस वर्ग में अभी क्लियर हो जाएगा, परेशान ना होना, ठीक। इस प्रकार से समझ लो क्या हो रहा है। एक हमारे पास वर्ग है, इस वर्ग की हमारे पास अगर देखो, इस वर्ग की जो हमारे पास ये भुजाएं हैं ये 15 मीटर की हैं, मतलब 15 मीटर चौड़ा हमारे पास एक मैदान है, वर्गाकार मैदान है, घास का मैदान है ये। यहाँ पर घास लगी है पूरे में, अगर देखा जाए तो यहाँ पर पूरे में घास लगी है, वो तुम समझ रहे हो, घास लगी है, बस सीधे हटो इसको, क्या खराब हो जाएगा पूरा सिस्टम। ठीक, यहाँ पर एक ये वर्गाकार मैदान है, इस वर्गा मैदान में यहाँ पर एक घास लगी है पूरे में, यहाँ पर एक खूंटा गड़ा है। देखो मैंने ये एग्जाम्पल तुम्हें एक बार दिया भी था कि अगर कोई खूंटा गड़ा है मान लो यहाँ पर, और इससे कोई एक रस्सी से बंधा हुआ यहाँ पर कोई एक जानवर है, ठीक, यहाँ पर कोई जानवर बंधा है रस्सी से, ठीक। अब इसके बाद अगर वो क्या करता है, वो रस्सी से बंधा हुआ है और अगर ऐसे चारों ओर गति करता है, चारों ओर घूमता है, तो एक वृत्त का निर्माण करता है। वही मैंने ये वृत्त बनाया, यहाँ पे दिख रहा है कि ये आधा दिखाया, एक त्रिज्यखंड के रूप में दिखाया, सिर्फ इतना वाला एरिया दिखाया, ये वाला, ये वाला एरिया दिखाया उन्होंने, ये वाला एरिया दिखाया उन्होंने जो आपके डायग्राम में सो रहा है। ये एक प्रकार से एक त्रिज्यखंड ही तो बनना है। जब ऐसे यहाँ पर ये घोड़ा है, यहाँ पे खूंटा गड़ा है, आपके गाँव वाँव में देखा होगा आपने, जब भी जहाँ देखा होगा, अगर आप गाँव में, गाँव से बिलोंग करते हो आप लोग, तो खूंटा होगा, उससे एक रस्सी बंधी होगी तो वो चारों ओर ऐसे घूमेगी तो एक वृत्त का ही निर्माण करेगी। वही हमने क्या किया, यहाँ से मान लो एक रस्सी से इसे घुमाया तो एक प्रकार से वृत्त का निर्माण कर रही है। इसकी हमें त्रिज्या दी गई, मतलब जो घोड़े की जो ये रस्सी यहाँ से बंधी यहाँ तक घोड़ा है, ये हमें यहाँ पर क्वेश्चन में गिवन है कि ये पांच है, ये आपको दी गई है, कितनी, ये पांच है, ये आपके पास पांच है, ये भी पांच ही होगी, कोई दिक्कत नहीं, ये भी पांच सेंटीमीटर है, ठीक है, ये भी पांच सेंटीमीटर है, ये भी पांच सेंटीमीटर है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं। ठीक, क्या कह रहा है, पहले पार्ट में मैदान के उस भाग का क्षेत्र ज्ञात किए जो घोड़े द्वारा चरा जा सकता है। उतना ही क्षेत्र चरा जा सकता है जितनी लंबी रस्सी है, मतलब इतना क्षेत्र चरा जा सकता है, ये वाला जो इसमें मैदान इसमें दिख रहा है तुम्हें फिगर में, सिर्फ ये वाला क्षेत्र चरा जा सकता है। मतलब कि जितने में ये मैंने ग्रीन किया यही चर पाएगा, इधर तो घास ही नहीं है क्योंकि इधर मैदान ही नहीं है, मैदान इतने में है पूरे में, चर तो इधर भी लेता लेकिन इधर तो मैदान है नहीं, मैदान इतने की बात हो रही, तो इतना हिस्सा चरा जा सकता है। एक प्रकार से ये त्रिज्य खंड बन गया, उतना ही हिस्सा चरा जा सकता है और कुछ नहीं चरा जा सकता, सिंपल सी बात। सर कोण, कोण नहीं दिया है, कोण कैसे पता चले, क्योंकि ये तो हमारे पास एक प्रकार से खूंटा जो हो गया वो केंद्र बिंदु हो गया। अब ये त्रिज्यखंड हो गया, ये हमें पता है कि ये पांच है, ये भी पांच होगी, कोई दिक्कत नहीं, मतलब कि हमें आर पता हो गई। क्या पता हो गई, एक प्रकार से हमें त्रिज्या आर पता हो गई कि त्रिज्या आर पांच सेंटीमीटर है, इसका कोई मतलब नहीं, परेशान ना होना, ये पांच सेंटीमीटर हो गई। केंद्र पर बना कोण वो वर्गाकार है यार, वर्गाकार है मतलब कि कोण जो बनना है वो 90 डिग्री है। अरे ये वर्गाकार है, ये कोण जो बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा, सीधी बात है, वर्गाकार है। तो थीटा भी तुम्हें पता है, आराम से निकल आएगा आंसर। बस उसने डराने के लिए सब इतना घास घास मैदान तैयार किया है, बाकी क्वेश्चन में बिल्कुल भी दम नहीं है। आराम से आप लिखोगे क्या, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल लिखोगे, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ये क्या हो जाएगा सर? ये हो जाएगा थीटा बटे 360 गुणे पाई आर स्क्वायर। थीटा हमारे पास है नब्बे बटे तीन सौ साठ, पाई कुछ कहा है कितना लेने को, पाई तीन दशमलव एक चार का है तो ले लो भाई तीन दशमलव एक चार। आर स्क्वायर कितना हो जाएगा, आर हमारे पास पाँच है तो पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, पाँच गुणे पाँच। सॉल्व कर लेना यार इसे, नौ चौको वैसे छत्तीस हो जाएगा, पचम पच्चीस तो तीन दशमलव एक चार गुणे पच्चीस बटे चार सेंटीमीटर स्क्वायर में आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लेना भाई, मैं इतना छोड़ रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि कैलकुलेशन तुम लोग कर लेना, ठीक। क्लियर सभी को? यहां से हमारे पास ये लघु त्रिज्यखंड जो ये बन रहा था इसका क्षेत्रफल हमारे पास आ गया। सेकेंड पार्ट थोड़ा सा अच्छा हो गया। इसने सेकेंड पार्ट में क्या कह दिया, पहले पार्ट का आंसर आ गया, ये फर्स्ट पार्ट हो गया हम लोगों का, ठीक है। सेकेंड पार्ट इस वजह से अच्छा हो गया। देखो सेकेंड पार्ट में कहा इसने कि चरे जा सकने वाले क्षेत्रफल में वृद्धि बतानी है कि अगर ये हिस्सा में कितनी वृद्धि है यदि घोड़े का पांच सेंटीमीटर लंबी रस्सी स्थान पर दस मीटर रस्सी से बांध दिया जाए। घोड़े को थोड़ी आराम दी गई, ये जो पांच सेंटीमीटर रस्सी से बंधा था इस रस्सी की लंबाई बढ़ा के दस कर दी गई, मतलब बढ़ा दी गई थोड़ी सी। अगर ये रस्सी की लंबाई दस सेंटीमीटर हो जाएगी, यहीं पे फिगर बन जाएगा, मैं अलग से बना दूं, इधर बना देता हूं दूसरी जगह। देखो फिर क्या हुआ, अगर दस सेंटीमीटर हो गई, देखो बात समझो, ये हमारे पास एक वर्गाकार घास का मैदान है, ठीक, ये वर्गाकार मान लिया घास का मैदान है, ठीक। इसमें क्या था, पहले हमारे पास एक जो वृत्त था, मतलब जो घोड़े के पास रस्सी थी उससे जो वृत्त बन रहा था वो पांच सेंटीमीटर का बन रहा था, पांच सेंटीमीटर त्रिज्या का बन रहा था। इसके बाद क्या किया गया, इसके बाद इसे दस सेंटीमीटर का कर दिया गया। इसकी रस्सी को जब बढ़ाया गया दस सेंटीमीटर का हो गया, ऐसे मान लो, ठीक। पहले जो हमारे पास था, अब समझो मैं लिख रहा हूं पहले पूरी बातें, कि ये जो हमारे पास थी ये पंद्रह मीटर की थी, ये लंबाई जो थी वो पंद्रह मीटर की है, वर्गाकार, कोई दिक्कत नहीं, इससे कोई मतलब नहीं। ये पहले जब ये पांच मीटर की थी, ये हमारे पास पांच मीटर थी, सेंटीमीटर लिख दिया इधर भी मैंने, मीटर है ये सब, सेंटीमीटर नहीं, आंसर भी मीटर स्क्वायर में आएगा क्योंकि सब लंबाई मीटर में चल रही है तो मीटर स्क्वायर में ही आएगा सब, ठीक, क्योंकि लंबाई सब मीटर में दी गई तो उसी के अकॉर्डिंग रखना मीटर में। यहां पर क्या है, ये पांच मीटर है, ये पांच मीटर है, ठीक, ये भी पांच मीटर थी, कोई बात नहीं। ये कोण वही था नब्बे डिग्री का, थीटा नाइन्टी डिग्री था। फिर इसने क्या किया, इसकी पांच की बढ़ा के दस कर दी, ये पूरी जो हो गई इस बार इसने कितनी कर दी, दस मीटर की कर दी, ठीक, तो ये जो क्षेत्र में वृद्धि आ गई, ये जो एरिया, जैसे पहले इतना घास चर रहा था, अब पूरा चरेगा, लेकिन ये जो वृद्धि हो गई, वृद्धि कौन सी हो गई, ये वाला हिस्सा बढ़ गया, इतना हिस्सा और उसे मिल गया चरने के लिए, यही तो वृद्धि हुई उसकी, ये हिस्सा और मिल गया। सिर्फ इतना ही लेंगे क्योंकि इस त्रिज्यखंड की बात हो रही है, ये जो हमारे पास त्रिज्यखंड है, ठीक, इस त्रिज्यखंड की अब बात हो रही है जो हमारे पास मैं ग्रीन से बना दिया है ये वाला, ठीक। अब जब इसने रस्सी को क्या किया, 10 मीटर कर दिया, तो कुछ इस प्रकार का सिनेरियो हो गया, इस तरीके का फिगर हो गया। अब घोड़ा इतनी दूर तक की घास चर सकता है आराम से, ठीक। हमें निकालना क्या है, ये वृद्धि, ये निकालना है, ये वृद्धि जो ये बीच में हरा आराम ने किया, क्योंकि यही तो निकालना पड़ेगी। वृद्धि की बात कर रहा है, पहले इतना वैसे भी चल रहा था, अब इतना चलने लगा, तो ये तो चल ही रहा था, ये वाली इतनी वृद्धि होगी, बढ़ गई इतनी, तो इतनी हमें और निकालनी है। इतनी कैसे निकलेगी, अगर हम ये पूरा त्रिज्यखंड निकाल लें 10 को लेकर, ये हमारे पास 10 है, इधर भी हमारे पास 10 है, आपको पता है, ये भी हमारे पास कितनी हो जाएगी, 10 हो जाएगी, ये भी हमारे पास 10 हो जाएगी, ठीक। ये 10 वाला लेके हम अगर त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल लें और 5 वाले छोटे वाले को माइनस कर दें तो ये वाला बच जाएगा, सीधी सी बात है, आप आराम से निकाल सकते हो। तो हम यहां से क्या लिखते हैं, हमें क्या निकालना था, क्षेत्रफल में वृद्धि निकालनी थी। मैं लिखता हूं क्षेत्रफल में वृद्धि, क्षेत्रफल में वृद्धि, क्षेत्रफल में वृद्धि हो जाएगी, एक हो जाएगा 10 मीटर वाले लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, जो बड़ा वाला है इससे बड़े वाले से 5 को माइनस कर लेंगे, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल इससे माइनस कर लो 5 मीटर वाले लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ये माइनस कर लो। वैसे 5 वाला तो तुम ऑलरेडी वैसे निकाल चुके हो, 10 वाला तुम्हें निकाल लेना चाहिए, बस उससे माइनस कर दो। यहाँ पे मैं यही वही कर देता हूँ, वैसे वैसे भी आसान रहेगा। आप ऐसे भी कर सकते हो कि देखो इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, थीटा बटे 360, क्योंकि थीटा यहाँ पर भी सेम है, सिर्फ चेंज होगी वैल्यू किसकी, आर की, तो यहाँ पर हो जाएगा आर वन का स्क्वायर। यहाँ पर भी थीटा और 360 मान लो वही रहेगा, पाई वही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर त्रिज्या हो जाएगी are to, केवल आर यहाँ पर 5 है, आर वन बराबर हमें पता है कि 5 है, ये आर वन बराबर 10 है, आर वन बड़ी वाली ली है, और are to बराबर हमारे पास 5 है, ठीक। ये 5 मीटर है, ये हमारे पास 10 मीटर है एक, ठीक। थीटा बटे 360 कॉमन ले लो इससे, थीटा बटे 360 पाई भी कॉमन ले लो, ठीक, क्योंकि पाई भी रहेगा। आर वन का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर, सबकी वैल्यू रख लेना। थीटा हमारे पास वही रहेगा 90, तीन सौ साठ, पाई की वैल्यू वही रहेगी क्या, तीन दशमलव एक चार। आर वन का स्क्वायर मतलब दस का स्क्वायर सौ, आर टू का स्क्वायर मतलब पच्चीस, माइनस कर लेना, ये हो जाएगा एक बट्टे चार, तो एक बट्टे चार गुणे तीन दशमलव एक चार गुणे पचहत्तर, सॉल्व कर लेना इसे, वही आंसर है। ये क्षेत्रफल में वृद्धि आ गई centimetre square, that's your answer. वो भी कर सकते थे कि सर हमने पांच वाला तो ऑलरेडी निकाल रखा था, यहाँ पे हम दस वाला और निकाल लेते, फिर दस से पांच को माइनस करके लिख देते, तो भी कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे कॉमन मिल रहा था इस वजह से कर दिया, बाकी और कोई बात नहीं। आप दस से वाला निकाल लो अलग से, फिर दस से पाँच वाले को माइनस कर दो, वो भी आंसर सही है। यहाँ पे हमें पता है कि आर वन आर टू दो त्रिज्याएं अलग अलग हैं, बाकी चीजें तो सेम है, इसलिए मैंने ये कर दिया। ठीक, फिगर इंपॉर्टेंट था इसमें कि, कि ये त्रिज्यखंड बने, ये जो घेर, ये जो एरिया गोले द्वारा चरा जाएगा ये त्रिज्यखंड का निर्माण करेगा, बस यही समझना था, बाकी फार्मूले तो फिर लगा ही लोगे। क्लियर? टाइम हो रहा है, ठीक है, एक घंटे से तो ऊपर हो ही गया है। बैठे रहो शांति से, सारे क्वेश्चन करेंगे, बस पूरा One Shot आपको रिवाइज हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन पे चल रहे हैं। अब ये वाला क्वेश्चन है, ये कुछ थोड़े एक दो लॉन्ग क्वेश्चन है, एक दो इसमें सिंपल है, तो मुश्किल से अब चालीस मिनट और लगेगा अभी, हाँ कम से कम चालीस पैंतालीस मिनट और लगेगा, तो चालीस पैंतालीस मिनट और बैठे रहो, फिर आराम से हम इसको फिनिश कर लेंगे। ये क्वेश्चन नवा क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, तो पहले नवे कर लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब ये क्वेश्चन कह रहा है एक वृत्ताकार ब्रूच को चांदी के तार से बनाया जाना है जिसका व्यास 35 मिलीमीटर है। तार को एक वृत्त के पांच व्यासों को बनाने में भी प्रयुक्त किया गया है जो उसे 10 बराबर त्रिज्यखंडों में विभाजित करता है, जैसा कि आकृति 11.9 में दर्शाया गया है। अच्छा, सबसे पहले ब्रूच की बात अगर कर लें, ब्रूच सारे लोग जानते हो, ब्रूच जो होता है, जैसे आप शादियों में देखा होगा कि कोट पहन के लोग जाते हैं और फिर यहाँ पर कुछ ऐसा चैन सा लगा होता है या छोटा सा कुछ ऐसा लगा होता है, गर्ल्स भी लगाती है, लड़कियां भी लगाती हैं। तो वो जो होता है ना, चांदी का होता है, किसी का सोने का, अलग अलग मेटल्स का होता है, वो ऐसे यहाँ पर कोट पे लगा होता है, ऐसे गोल सा, या जेम पे जो भी लगा होता है उसी को ब्रूच बोलते हैं। परेशान ना होना कि ब्रूच क्या है, बस एक प्रोडक्ट का नाम है, एक मटेरियल है, चीज है फैशन की, ज्यादा उसमें दिमाग नहीं लगाना, क्वेश्चन में दिमाग लगाना। वृत्ताकार है ब्रूच, जो है वृत्ताकार ब्रूच है, कुछ इस प्रकार का ब्रूच दिख भी रहा, क्वेश्चन में गिवन भी है। कह रहा है एक वृत्ताकार ब्रूच है, मतलब कि इस प्रकार से समझें अगर, देखो ऐसे कुछ मान लो वृत्ताकार एक ब्रूच है, ठीक, ये हमारे पास एक वृत्ताकार हमने एक ब्रूच बनाया। अभी उस फिगर पे ना जाओ, पे पहले इस पे बनाते हैं। फिर कह रहा है कि इसे चांदी के तार से बनाया गया, मतलब ये परिधि भी चांदी की तार की है, जिसके व्यास 3.5 मिलीमीटर का है। इसका व्यास हमें दिया गया है, कितना व्यास दिया गया है कि 3.5 मिलीमीटर का इसका व्यास है, ठीक। और तार को वृत्त के पांच व्यासों द्वारा बनाया गया, मतलब पांच व्यास है, ऐसे एक व्यास ये हो गया, ऐसे मान लो एक दूसरा है, दो, फिर ऐसा ही एक तीसरा है, तीन, फिर एक ऐसे ही चौथा है, चार, एक और है, मतलब कि मैं बराबर भागों में नहीं कर पाया हूं, लेकिन पांच व्यासों द्वारा ऐसे कुछ बनाया गया है, ऐसा कुछ समझ लो, ठीक। ऐसे पांच व्यास है और पांचों बराबर है, जैसे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस बराबर हिस्सों में काट देगा अगर पांच व्यास बनाएंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ठीक। आगे क्या कह रहा है, जो उसे दस बराबर त्रिज्यखंडों में बांट देता है। ये दिख रहा है कि अगर हम ये बराबर त्रिज्यखंड सारे हो जाते हैं, ये फिगर हमारा तो वैसा बना है, ये बराबर ये सारे त्रिज्यखंड में बांट देता है, जैसा कि आकृति ग्यारह दशमलव नौ में तुम लोगों को दिख रहा है कि ये व्यास था, मतलब ये वृत्त था, इसको हटा देते हैं अब। ये वृत्त था, वृत्ताकार ब्रूच, इसको हमने पांच व्यास, एक दो तीन चार पांच व्यास मान लो, ऐसे खींच दिए, तो ये दस बराबर वृत्त, इस वृत्त को दस बराबर भागों में काट दिया इसने। और कह रहा है क्या ज्ञात करना है, कुल वांछित चांदी का तार की लंबाई ज्ञात करो। पहले तार की लंबाई ज्ञात करनी है। तार किसका है, चांदी का तार है। चांदी का तार कहां का प्रयुक्त हुआ पहले ये देखो, एक तो व्यास में प्रयुक्त हुआ है, जो पांच व्यास है इनमें चांदी का तार लगा है, और जो हमारे पास वृत्ताकार ये पथ है, परिधि है, वो भी हमारे पास चांदी की है, यही तो कहा उसने, चांदी के तार से बना है, पूरा चांदी के तार का ही बना है। तो एक परिधि है और पांच व्यास है, तो बस इसी को हम यहां से लंबाई में निकाल लेंगे। कैसे निकलेगा देखो, मैं लिखता हूं, पहला पार्ट की अगर हम बात करें, इसमें हमें क्या क्या दिया गया पहले वो लिख लेते हैं। देखो एक वृत्ताकार बूच में हमें व्यास पता है, व्यास पता है मतलब टू आर बराबर हमें पता है पैंतीस एम एम की व्यास है इसका, ठीक। पांच व्यास है हमारे पास, ऐसे पांच व्यास है और दस बराबर त्रिज्यखंड में बांटा गया है। तो पहला पार्ट हमें क्या चाहिए, कुछ कुल वांछित, सिंपल क्वेश्चन है ये, कुल वांछित चांदी की, चांदी के तार की लंबाई, ये लंबाई कितनी हो जाएगी सर, ये हो जाएगी, एक तो हो जाएगा इसकी परिधि, पूरी व्यास की जो परिधि है, अरे वृत्त की जो परिधि है, तो इसकी परिधि हो जाएगी सर, एक तो परिधि, ठीक, इसमें तार पूरा लगा है क्योंकि ये भी तार लगा है पूरे में, और एक ये पांच, पांच गुणे व्यास, क्योंकि एक व्यास है, मान लो एक व्यास हमारे पास दिख रहा है कि एक व्यास की लंबाई 35 एम एम की है, ऐसे हमारे पास टोटल कितने व्यास हैं, पांच व्यास हैं, तो पांच से हमने गुणा कर दिया बस, और कुछ नहीं किया। तो आपको परिधि का सूत्र पता ही है, रख दो सारी वैल्यू रख दो। परिधि मान लो होती है टू पाई आर, ये होता है पांच गुणे टू आर, ठीक। सॉल्व कर लो, बाकी तो कोई दिक्कत है नहीं, सॉल्व ही करना है इसे, और कोई समस्या तो है नहीं। पाई की कुछ वैल्यू लेने को कह रहा नहीं कह रहा, तो अब सॉल्व तो कर ही लोगे। तुम मान लो बाईस बटे सात ले ली, आर की वैल्यू पैंतीस एम एम है, हर जगह एम एम में रख देते हैं, पांच गुणे, ये भी पैंतीस एम एम है तो दो गुणे पैंतीस हो जाएगा, ठीक। आर की वैल्यू पता है, सारी वैल्यू रख दो, इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा, ठीक। कर लोगे वैसे, सात पना पैंतीस हो जाएगा ये, ये पाँच दूना दस, दो सौ बीस प्लस पाँच दूना दस, तीन सौ पचास, जोड़ दो इनको तो ये हो गई जीरो, पाँच दो सात और तीन दो पाँच, पाँच सौ सत्तर एम एम। तो टोटल हमारे पास इस तार की लंबाई आ जाएगी पाँच सौ सत्तर एम एम की। देख लेना कैलकुलेशन अपना चेक कर लेना, कुछ नहीं करना था, सिर्फ हमें तार की लंबाई चाहिए। तो तार की लंबाई के लिए तुम्हें बस ये देखना है कि तार हमारा प्रयुक्त कहाँ कहाँ हुआ है। एक तो सर हमारे पास परिधि में उपयोग हुआ है तार, जब ये ब्रूच बनाया गया, जब ये चांदी का ब्रूच बनाया गया तो इसकी परिधि पे यूज हुआ, और पांच जगह व्यास में यूज हुआ। व्यास भी पता है, आर दे ही दिया तो दोनों में आर का उपयोग होना, व्यास भी आर से निकल आता है और परिधि भी आर से निकल आती है। बाकी टू पाई ये सब कांस्टेंट मान है, सब पता ही है तुम्हें, मान रख दो, आंसर निकाल दो, ठीक है। दूसरा पार्ट क्या कह रहा है, ब्रूच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालो। प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है तुम्हें ब्रूच के, तो आप एक का निकाल लो, सिंपल आपको पता है ऐसे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस बनना है, ठीक। देखो मैं एक बार अलग से समझा देता हूं इसको, सेकेंड पार्ट को मैं अलग से थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं, आसान है वैसे। क्या हो रहा है देखो, कह रहा है जो ब्रूच है, मान लो ये ब्रूच था, ठीक, इस ब्रूच में मैंने क्या किया, जब इसको दस बराबर हिस्सों में किया गया, मतलब पांच व्यास इस पे बनाए गए, एक दो तीन चार पांच, ऐसे हमने पांच बराबर हिस्सों में जब इसमें बांट दिया, पांच मतलब क्या दस हिस्से हो गए। जब पांच व्यास बनाओगे तो दस हिस्से हो गए, तुम्हें दिख भी रहे हैं दस हिस्से, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ठीक। कह रहा है प्रत्येक का तुम्हें क्या करना है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है। मान लो एक का तुम निकाल लो किसी का, उसके बाद आपको पता है सारे बराबर हैं, तो आप दस से वहां पर गुणा कर देना और कुछ नहीं करना है। आपने एक का अगर क्षेत्रफल निकाल लिया और दस से गुणा कर दिया तो पूरे का प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा, ठीक। अब आप क्या कर रहे हो, <coughs> एक का आ जाएगा तो वही प्रत्येक का होगा, सिंपल एक का निकाल दो यार, इसका निकाल दोगे वही इसका होगा, क्योंकि सारे बराबर हैं, सारे समान हैं। इसका निकाल देंगे तो वही इसका होगा, वही इसका होगा, वही इसका होगा, वही इसका होगा, वही इसका, वही इसका, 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 तो इसका निकाल देते हैं, एक का मान लो हम लोग निकालते हैं। अब इसमें समस्या एक है, हमें त्रिज्यखंड का सूत्र तो पता है, त्रिज्यखंड का सर क्षेत्रफल जो होता है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, उसका फार्मूला होता है सर थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर, ये क्षेत्रफल का फार्मूला होता है। लेकिन थीटा सर अभी हमें नहीं पता है कि ये थीटा कितना है। थीटा कौन होता है, ये होता है। थीटा कैसे निकाला जा सकता है, आराम से निकाला जाएगा। आपको पता है कि पूरा कोण कितना बनता है सर, पूरा कोण बनता है 360 डिग्री का। हम थीटा की वैल्यू निकाल लें, पूरा कोण जो बनता है वो 360 डिग्री का बनता है वृत्त में। अब ऐसे कितने हिस्से हो गए, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस। तो ऐसे ही दस बराबर हिस्सों के द्वारा जो कोण बनेगा, अगर हम उसकी बात कर लें तो वो कितना बन जाएगा, ये सर हो जाएगा 36 डिग्री। दस से भाग कर दो, सीधा 36 डिग्री थीटा का मान आ जाएगा।
ये भी 36 डिग्री होगा, ये भी 36 डिग्री, ये भी 36, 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 ये भी 36। प्रत्येक कोण 36 डिग्री का होगा जो केंद्र पर अंतरित हो रहा होगा, क्योंकि 10 बराबर भाग है। ऐसे 8 हो रहे होते तो 8 से भाग कर लेते, 5 बराबर भाग हो रहे होते तो 5 से कर लेते, लेकिन जब हमने 5 व्यास खींचे तो 10 बराबर हिस्से प्राप्त हुए। देखा लिख भी रहा है, उसे 10 बराबर त्रिज्यखंडों में विभाजित करता है। 10 जब त्रिज्यखंड में विभाजित करेगा, 10 से भाग कर दोगे, 36 डिग्री आ गया। अब आपके पास सारी चीजें हैं, आर भी है थीटा भी है, लिख दो। ये हो गया हमारे पास छत्तीस बटे तीन सौ साठ गुणे पाई की वैल्यू नहीं दी गई तो बाईस बटे सात रख लो। आर हमें पता है पैंतीस एम एम है तो पैंतीस गुणे पैंतीस हो गया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको सॉल्व कर लेना यार, छत्तीस दाम सात पना पैंतीस, पांच दूना दस, दो गुणे ग्यारह, ठीक हो गया। ग्यारह से इसमें कर लेना, ग्यारह पच्चे पचपन और ग्यारह तीन तैतीस, तैतीस और पाँच अड़तीस, तीन सौ पचासी मिलीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। एम एम में दी गई थी लंबाई ना, आर की वैल्यू जिसमें रख रहे हो उसी में हमारे पास क्षेत्रफल आएगा, तो एम एम स्क्वायर हमारे पास क्या हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। बस यही आंसर है, सिंपल सा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन जो है, ये सारे लैंग्वेज वाले क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन आसान है, सारे क्वेश्चन तुम देखोगे आसान है, एक दो क्वेश्चन छोड़ के। सिर्फ लैंग्वेज के माध्यम से तुम्हें समझना है कि कहां पर त्रिज्यखंड बनना है, क्या त्रिज्या होगी और क्या हम क्षेत्रफल का सूत्र लगाएंगे। बाकी सब चीजें आसान है। क्लियर है सभी को? एक बार लंबाई निकालनी थी, दूसरे भाग में हमें त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना था और कुछ नहीं करना था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। बारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो सारे क्वेश्चन मैं करा दूंगा, परेशान ना हो, क्योंकि ज्यादा दसवां क्वेश्चन है। कह रहा है एक छतरी में आठ ताने हैं। ताने समझ रहे हो, जैसे छतरी जब तुम लगाते हो तो वो देखते हो ना, लोहे के ऐसे तार ऐसे बने पूरे होते हैं। अरे ये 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 जो ताने, ये मतलब ये ये ऐसे नहीं, लोहे के ऐसे ऐसे होते हैं, ये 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 जो है, ये सब ताने हैं, समझ गए। तो ये हमारे पास ताने हैं जो हमारे पास, इसको जो भी बोलते हो तुम लोग, वैसे ताने इन्हीं को बोला जाता है, जो बराबर दूरी पर लगे हुए हैं, सब बराबर दूरी पर है, ये दूरी बराबर है, ये दूरी बराबर, ये सब बराबर बराबर, एकदम सिमेट्रिक है। जैसे लगाते हो दिखते हो ना, ये दूरी बराबर, ये दूरी बराबर, उसका बिल्कुल मेन जो फिगर है वो ये, काम का यही वाला है। छतरी तो ये बनी है दिखाने के लिए केवल। कह रहा आकृति 11.10 में मैं देखो, छतरी में 45 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक सपाट वृत्त मानते हुए, जो हमारे पास ये ये बन गया ना, जो ये मेन फिगर है, इसकी जो त्रिज्या हमें दी गई है वो कितनी दी गई है, 45 सेंटीमीटर की दी गई। ये हमें त्रिज्या जो दी गई है ये 45 सेंटीमीटर की हमें दी गई है एक प्रकार से। इसको अगर लिखो तो ये लिख सकते हो, ये 45 सेंटीमीटर की, ऐसे प्रत्येक 45 सेंटीमीटर की। कह रहा है सपाट वृत्त मानते हुए इसके दो क्रमागत तानों के बीच, कोई भी दो क्रमागत ताने ले लो, मान लो इसको हम अलग से बना देते हैं तुम्हें वृत्त ताकि स्पष्ट रहे। मान लो ये हमारे पास हुआ, ठीक, इसमें कह रहा है तो ये हमारे पास कितनी ताने लगी हैं, देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक।
देख रहे हैं ना, दो दो चार, दो छह और दो आठ, मतलब कि चार व्यास हैं तो आठ ताने लगी हुई हैं। तो इसके दो क्रमागत कोई भी ताने ले लो, कोई भी क्रमागत दो ताने ले लेते हैं। क्रमागत मतलब क्रम वाली, एक इधर वाली मान लो ले ली, एक इधर वाली ले ली। तो दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। अब आपको एक चीज स्पष्ट हो जानी चाहिए कि ये अगर वृत्ताकार पथ है, ये दो क्रमागत जो ताने हैं, ये ताने क्या है, त्रिज्या है। सिंपल, ये भी 45 है और ये भी 45 होगी, ये हमें पता है कि ये 45 है तो ये भी 45 होगी, ठीक। अब ये सेंटीमीटर में त्रिज्या दी गई है, आपको सिर्फ ये कोण थीटा अगर मिल जाए तो ये एक त्रिज्यखंड बनना है और इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का सूत्र आपको पता है, आराम से आप लोग निकाल सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो थीटा कैसे मिलेगा, थीटा निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। थीटा कैसे निकलेगा, वैसे ही निकलेगा जैसे पिछले क्वेश्चन में निकाला। तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा, पूरा कोण होता है सर 360 डिग्री। अब इसमें कितनी ताने लगी वो तुम देख सकते हो, कितनी ताने लगी हैं सर, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ से डिवाइड कर दो तो थीटा की वैल्यू आ जाएगी। जैसे वहां 10 से डिवाइड किया था क्योंकि वहां पर 10 बराबर हिस्से हो रहे थे, यहां पर 8 बराबर हिस्से हैं तो 8 से डिवाइड कर दो, वही थीटा हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। अब 8 से डायरेक्टली भाग तो जा नहीं रहा तो यहीं पे छोड़ देते हैं। अब सीधे लिखते हैं त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, फार्मूला लगाओ आंसर पाओ। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, ठीक। थीटा की वैल्यू कितनी है, तीन सौ साठ बटे आठ बटे तीन सौ साठ, इसके नीचे तो कुछ है नहीं तो ये इधर जाएगा, ये इधर जाएगा, गुणे में पाई आर स्क्वायर है। पाई की वैल्यू कितनी है, मान लो बाईस बटे सात ले लेते हैं, आर स्क्वायर त्रिज्या हमारे पास कितनी दी गई है, पैंतालीस, तो पैंतालीस का वर्ग हो जाएगी, ठीक। मान लो 360 से 360 कट जाएगा, ये हमारे पास बचा कितना, ये हमारे पास हो गया एक बटे आठ गुणे बाईस बटे सात गुणे पैंतालीस गुणे पैंतालीस। भाई इसको सॉल्व कर लेना यार, मैं आगे सॉल्व नहीं कर रहा हूँ। आंसर जो आएगा वो सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। पैंतालीस का पैंतालीस में गुणा कर लेना, इसको आठ से कुछ काट लेना, जो भी डिवाइड हो जाए आठ से छप्पन नीचे से डिवाइड कर देना, सॉल्व कर लेना। पैंतालीस जो भी आंसर आएगा वो सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। और यूनिट लिखना नहीं भूलना भाई, यूनिट अगर लिखोगे आधा मार्क्स पक्का काट देगा। तो यूनिट लिखते कैसे हैं, जैसे जो लंबाई यहाँ पे सेंटीमीटर दी गई तो सेंटीमीटर स्क्वायर, पीछे मिलीमीटर था तो मिलीमीटर का वर्ग हो गया, मीटर में चल रहा था तो मीटर का वर्ग होगा, किलोमीटर होगा किलोमीटर का वर्ग हो जाएगा, उसी अकॉर्डिंग हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। कैलकुलेशन कर लेना, बाकी सिंपल है क्वेश्चन, आराम से सॉल्व कर सकते हो। ये क्वेश्चन आसान है, बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं कि सर छतरी अतरी दे रखी है, बस पढ़ो समझो क्वेश्चन में कि वो छतरी से वो त्रिज्यखंड बनाने की ही बात कर रहा है और कुछ नहीं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। बारहवां क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, ये दो क्वेश्चन और बचे, एक ये बचा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये लॉन्ग में बनता है, बारहवां वाला कर लेते हैं, ये भी आसान है क्वेश्चन, बस समझ लो थोड़ा सा। क्या कह रहा है बारहवां क्वेश्चन, कह रहा है समुद्र को, ए, जहाज को समुद्र में जल स्तर के नीचे स्थित चट्टानों को चेतावनी देने के लिए लाइट हाउस 80 डिग्री कोण वाले त्रिज्यखंड में सोलह दशमलव पांच किलोमीटर की दूरी तक लाल रंग का प्रकाश फैलाता है। समुद्र के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसमें जहाज को चेतावनी दी जा सकनी है। पाई की वैल्यू ये हमें प्रयोग करती है। देखो होता क्या है, अब बात समझो, ये तो लिखा ही है। होता क्या है, मान लो हमारे पास ये जल स्तर है, जल स्तर मतलब कि ऐसे ऊपर जल की लहरें हैं, ऊपर हमारे पास कोई मान लो ये जहाज जा रहा है, ठीक है, हमने मान लिया कोई हमारे पास जहाज हमारे पास जा रहा है, ठीक है, कोई जहाज है, ठीक है। अब यहां पर होता क्या है कि आगे अगर कोई चट्टान है, मतलब इसके समुद्र के तल के नीचे अगर कोई हमारे पास चट्टान है या ऊपर उठी हुई कोई चट्टान है, मतलब ये ऐसा आपने कोई लोगों ने एक मूवी आई थी टाइटेनिक, किसी ने देखी है? हॉलीवुड की मूवी है एक टाइटेनिक, वहां पे समुद्र जो जहाज डूबने का कारण रहता है वो यही रहता है कि चट्टान सामने होती है और वो रात में जब वो ट्रेवल कर रहे होते हैं, कभी-कभी चट्टान आधी का ऊपर हो, थोड़ी सी ऊपर हो, बाकी नीचे हो, और वो फैली हो चारों तरफ, बर्फ का ग्लेशियर टाइप का हो, एकदम बर्फ की कुछ भी आइसबर्ग टाइप का हो। और फिर उसमें क्या होता है कि जहाज जब टकरा जाता है तो उससे जहाज में पानी भरने लगता है, पलट जाता है जहाज, तो फिर ऐसे जहाज पलटने का खतरा बहुत होता है। तो उस मूवी में भी यही दिखाया गया, वहां पर भी ऐसा ही होता है, और वो ऐसे ही वो एक जहाज जो होता है वो टकरा जाता है आइसबर्ग से और वो जहाज पलट जाता है। उससे सारे लोग उसमें जो भी रहने वाले होते हैं वो सारे लोग चले जाते हैं। तो होता क्या है, देखो मान लो ये चट्टान है, अब यहां से होता क्या है, एक लाइट हाउस। लाइट हाउस का मतलब ये है सिंपल कि एक लाइट लगी होती है, मान लो यहां पर कहीं एक लाइट लगी है, इसके आगे मान लो यहां से जो भी लाइट लगी है, लाइट क्या करती है, मान लो लाइट ऐसे कहीं भी लगी है, मान लो यहां पर अगर लाइट लगी है, लाइट हाउस का मतलब कुछ नहीं है, सिर्फ लाइट से है, ये मान लो यहां से लाइट है, तो लाइट जब वो रोशनी करती है तो कुछ इस प्रकार से रोशनी फेंकती है ऐसे, ठीक ऐसे रोशनी फेंकती है आगे की तरफ। तो रोशनी देखो कितनी जा रही है, सोलह दशमलव पांच किलोमीटर दूरी तक लाल रंग का प्रकाश फैलाती है। जब लाइट यहां से छोड़ी जाती है, मतलब लाइट जब चालू होती है तो आगे सोलह किलोमीटर, सोलह, साढ़े सोलह किलोमीटर तक की वो क्या करती है, दूरी कवर करती है। और वो जो दूरी कवर करती है ये ऐसे, वो लाइट जो होती है एक प्रकार से ऐसे मान लो, लाइट को मैं अलग से दिखाता हूँ क्योंकि उसी का यूज है। जब ऐसे मान लो यहां से लाइट निकली तो ऐसे क्या होता है कि ऐसे वो एक त्रिज्यखंड का निर्माण कर लेती है एक प्रकार से। ये क्या होती है, लाइट के ऐसे से रोशनी जा रही है एक प्रकार से ये, ठीक। बस ये हमारे पास सिनेरियो समझ में आना चाहिए कि क्या कह रहा है कि एक लाइट हाउस अस्सी डिग्री के कोण वाले एक त्रिज्यखंड में, ये कोण जो बनता है इसके बीच में, इसके बीच के कोण की बात करें तो ये बीच में जो ये कोण बनता है ये, ये अस्सी डिग्री का कोण बनाने वाला एक त्रिज्यखंड का निर्माण करती है जो लाइट यहां से रोशनी छोड़ती है। तो कह रहा है समुद्र के उस भाग का क्षेत्र ज्ञात करना, क्षेत्र ज्ञात करना जिसमें जहाज को चेतावनी दी जा सके। मतलब चेतावनी उसी क्षेत्र में दी जा सकती है जहां तक लाइट पहुंच रही हो। अगर लाइट नहीं पहुंच रही होगी वहां तक बाहर, तो चेतावनी कैसे पता चलेगी, मतलब उसे पता ही नहीं चलेगा चट्टान है कि नहीं। तो जितने एरिया में लाइट की रोशनी पहुंच रही है तो वो कितना क्षेत्रफल होगा जहां तक की चेतावनी दी जा सकती है। जब ऐसे 16 किलोमीटर की लाइट जा रही है, सोलह, साढ़े सोलह किलोमीटर तक लाइट सामने ऐसे मारी गई तो सामने साढ़े सोलह किलोमीटर तक का हमें ऐसे त्रिज्यखंड प्राप्त हो गया। मतलब ये जो त्रिज्या है ना वो कितनी हो गई, साढ़े सोलह किलोमीटर की। जो ये दूरी है ना वही त्रिज्या है, साढ़े सोलह किलोमीटर की, ये हमें त्रिज्या प्राप्त हो गई। ठीक, अब ये कह रहा है कि ये क्षेत्र ज्ञात करो जितने में आप चेतावनी दे सकते हो, आप बता सकते हो कि यहाँ पर आगे कोई पत्थर है तो आप गाड़ी, ये जो भी जहाज है इसको आप इधर कर लीजिए या इधर कर लीजिए, दाएं बाएं जो भी करना है, स्लो कर लीजिए, जो भी करना है वो आप आराम से कर सके। तो ये सिनेरियो है कुछ ऐसा प्रकार का, बस और कुछ नहीं। मतलब अगर लाइट यहाँ भी लगी होगी इसके जहाज के ऊपर तो भी बस समझ लो ऐसे 16 किलोमीटर तक सामने दिखना चाहिए, उसे दिखे कि हमारे पास इस लाइट हाउस के द्वारा उस चट्टान को पहचान सके। ये एक प्रकार की चट्टान है मान लो। ठीक, ये मैंने सिर्फ क्वेश्चन को फील करने के लिए आपको समझा दिया कि क्या-क्या सीन हो रहा है। बाकी क्वेश्चन बहुत आसान है। जो साढ़े को सोलह किलोमीटर है वो अपने पास आर है, क्या-क्या दे दिया गया देखो, आर भी हमें पता है साढ़े सोलह किलोमीटर है, त्रिज्या थीटा भी हमें पता है अस्सी डिग्री है, तो बचा ही क्या, क्षेत्रफल निकालना है त्रिज्यखंड का, वही लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, फार्मूला लगाओ आंसर पाओ। फार्मूले बेस्ड क्वेश्चन है, बस समझना है कि कौन कहां पर क्या है। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है सर, ये होता है थीटा बटे 360 गुणे पाई आर स्क्वायर। तो थीटा की वैल्यू है 80 बटे 360, पाई की वैल्यू तीन दशमलव एक चार लेनी, क्वेश्चन में गिवन है, अगर क्वेश्चन में दी गई है तो वही ले लो। ठीक है, आर स्क्वायर सोलह दशमलव पांच गुणे सोलह दशमलव पांच, ये कैलकुलेशन करोगे आंसर आ जाएगा किलोमीटर स्क्वायर। ठीक है, ये वैसे कट जाएगा जीरो से जीरो, बाकी यार तुम कैलकुलेट कर लेना, जो भी आंसर आएगा याद रखना यहाँ पे जो भी आंसर आएगा वो किलोमीटर स्क्वायर में आएगा। ठीक, क्योंकि किलोमीटर में दूरी दी गई है तो उसी का वर्ग उसका क्षेत्रफल होगा, तो किलोमीटर स्क्वायर में इसका आंसर आ जाएगा। गुणा तो कर ही लोगे भाई, उसमें भी तो नहीं कराना पड़ेगा, वो तो गुणा कर लेना, मैं भी टाइम ही बर्बाद करूंगा, जैसे आप गुणा करेंगे वैसे ही मैं करूंगा। ठीक है, पाड़ा पढ़ पढ़ के आगे कर लेना इसको, बस सॉल्व कर लेना, क्वेश्चन आसान है, बस समझने की बात है कि कहां पर क्या हो रहा है, बस ये बात समझ लो, क्वेश्चन आसान है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अंतिम क्वेश्चन है या आज की प्रश्नावली का, सारे लगभग मैंने क्वेश्चंस करा दिए हैं जो आपको कंफ्यूज कर सकते थे, जो आपको कुछ भी थोड़ा अगर ये क्वेश्चंस लगा ले तो पूरे चैप्टर का आपका रिवीजन हो गया, एक ही एक्सरसाइज थी तो भी मैंने सारे करा दिए हैं, आप बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं, बस दस पंद्रह मिनट, दस मिनट और रुको, बस ये क्वेश्चन भी सॉल्व करते हैं। कह रहा है एक गोल मेज पोस्ट पर छह समान डिजाइन बने हुए हैं, जैसा कि आकृति 11.11 में दर्शाया गया है। यदि मेज पोस्ट की त्रिज्या 28 सेंटीमीटर है तो रुपए जीरो दशमलव तीन पांच प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से इन डिजाइनों को बनाने की लागत ज्ञात कीजिए। रूट तीन बराबर एक दशमलव सात का प्रयोग कीजिए। मेज पोस्ट दिया गया है, सबके घर में रहती है ना मेज पे जो आप ऐसे डिजाइन रहती है, मेज पे आप पोस्ट लगा देते हो, मतलब मेज, मेज पे आप कुछ बिछा देते हो, वो इस वृत्ताकार प्रकार की कोई मेज है, उसमें इस प्रकार की कोई डिजाइन लगी है, बस बेसिक सी बात है, मेज पोस्ट सभी लोग पहचानते हो। उसमें हो क्या रहा है कि ये बात समझो, ये ऐसा कोई वृत्ताकार मेज पोस्ट है, ठीक, इसमें जो डिजाइन बनी है, ये देखो, ये डिजाइनें दिखी स्पष्ट है यहाँ पे, वैसे इसी डायग्राम से स्पष्ट हो जाएगा सारी चीजें। कितनी डिजाइन है, एक दो तीन चार पांच छह, ये डिजाइनें हैं और ये समान डिजाइन है, मतलब ये बराबर है, ये भी बराबर, एकदम बिल्कुल सेम डिट्टो सेम प्रकार की डिजाइनें हैं, ठीक। अब इसने कहा एक मोज पोस्ट की त्रिज्या जो है वो 28 सेंटीमीटर की है। अगर हम इसका यहां पर ये केंद्र ले लें, समझते हैं, यहां पर हमने इसका केंद्र ले लिया, इसी डायग्राम में समझ लेते हैं, इसको हटाओ, साफ बना है, कोई दिक्कत नहीं, ये तो क्वेश्चन में गिवन ही है, ठीक। केंद्र से मान लो हमारे पास ये जो त्रिज्या है, ये त्रिज्या हमारे पास कितनी दी गई है, 28 सेंटीमीटर की, ये त्रिज्या हमें 28 सेंटीमीटर की गिवन है, तो ये भी 28 होगी। आप कहीं भी मिला लो, आप ऊपर मिला लो, ये भी मिलाओगे तो भी 28 ही मिलेगी, ठीक, ये भी मिलाओगे तो भी 28 ही मिलेगी, क्योंकि त्रिज्या है प्रत्येक जगह समान होगी, ये भी 28 होगी, एक प्रकार से ये भी 28 होगी, ठीक, ये प्रत्येक 28 28 सेंटीमीटर की सारी त्रिज्याएं होंगी, ठीक है। हमें क्या ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है डिजाइन से बनने वाले, क्या कह रहा है, मेज पोस्ट की त्रिज्या 28 सेंटीमीटर है, तो जीरो दशमलव तीन पाँच, आ, तीन पाँच प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से इन डिजाइनों से बनने वाली लागत ज्ञात करनी है। अच्छा, डिजाइन की ज्ञात मतलब हमें लागत पता है किसकी ज्ञात करनी है, इस डिजाइनों की लागत ज्ञात करनी है। ये डिजाइन, ये डिजाइन, ये डिजाइन, ये डिजाइन, ये डिजाइन, ये डिजाइन। तो एक प्रकार से तुम्हें ये तो स्पष्ट हो रहा होगा कि ये जो डिजाइन की जो ये बात कर रहा है, जैसे ये डिजाइन मान लो यहां पर कुछ ऐसी डिजाइन बनी है, तो ये डिजाइन जो बनी है वो एक प्रकार से क्या है, लघु वृत्तखंड है। अगर हम इसका क्षेत्रफल निकाल लें और उस क्षेत्रफल में जीरो दशमलव तीन पांच रुपए से हम गुणा कर दें तो हमें पता है कि उस डिजाइन की लागत आ जाएगी। ऐसे हमारे पास कितनी डिजाइनें हैं, एक दो तीन चार पांच छह। तो हम अगर एक का क्षेत्रफल निकाल लें, क्योंकि सारी समान प्रकार की है, एक का क्षेत्रफल हम निकाल लें और उसमें ये हमें पता है छह डिजाइनें हैं तो छह से गुणा कर दें तो प्रत्येक डिजाइन का क्षेत्रफल आ जाएगा सारी डिजाइन का। और जब सारी डिजाइन का क्षेत्रफल आ जाएगा और उस क्षेत्रफल में अगर हम जीरो दशमलव तीन पांच रुपए से गुणा कर देंगे, जीरो दशमलव तीन पांच रुपए से जब गुणा कर दोगे तो प्रत्येक जो पूरी जो डिजाइन बन रही है इसकी लागत निकल आएगी कि कितना खर्चा आएगा इसको बनाने में, क्योंकि एक के लिए लागत दिया गई है, हमने छइयों की निकाल ली तो छह से गुणा कर दो, फिर उसके बाद इसमें इसका जो एक, एक मतलब मेज पोस्ट में जितनी लागत लग रही है वो ये है, तो हमने पूरा उसको में गुणा कर दिया, तो प्रत्येक के मतलब सारी जो हमारे पास डिजाइन का जो खर्चा है वो निकल आएगा एक प्रकार से। और ये बन क्या रहा है, लघु वृत्तखंड, तो हमें फार्मूला कौन सा लगाना पड़ेगा, वृत्तखंड का क्षेत्रफल का। कुछ इस प्रकार का सिनेरियो है, ये हमारे पास दी गई है कि ये 28 है ना, हाँ 28 है, और ये हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है, लेकिन थीटा हमें नहीं ज्ञात है। फिर से कंडीशन वही कि सर थीटा नहीं निकालना है, थीटा कैसे निकलेगा इस केस में, वही फार्मूला जो अभी पीछे हमने थीटा निकालने के लिए यूज किया कि सर थीटा आराम से निकल आएगा। थीटा कैसे निकलेगा, पूरा कोण होता है सर 360 डिग्री का, ठीक। अब आपको दिख रहा है कि ये जब हमारे पास सब समान रूप से हैं, समान है, मतलब ये जितने भी डिजाइन हैं वो एकदम बिल्कुल डिट्टो समान है, तो ये त्रिज्यखंड भी बराबर बराबर हिस्सों में हमें मिलेंगे, सारे बराबर हिस्से होंगे, एक दो तीन चार पाँच छह, तो ये छह भागों में कट रहा है हमारे पास वृत्त, छह भागों में कट रहा है तो छह से डिवाइड कर दो, जहां पर च-, आठ भागों में कट रहा था आठ से किया था, दस भागों में कट रहा था दस से किया था। अब ये हमें पता है कि बराबर होना चाहिए क्योंकि ये डिजाइनें प्रत्येक समान है, तो छह से डिवाइड कर दो, तो ये हमारे पास हो गया छह चरंग छत्तीस, साठ डिग्री आ गया। ये कोण हमारे पास सर थीटा निकल आया साठ डिग्री। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोण अगर साठ डिग्री निकल आया है या कोण नब्बे डिग्री निकल आया, जो हम पीछे केसेस पढ़े हैं कि अगर ये कोण हमारे पास साठ डिग्री है तो हमें पता है ये भी साठ होता है, ये भी साठ होता है। या कोण नब्बे डिग्री है तो आपको पता है कि कोण अगर नब्बे डिग्री है तो आधार और लंब वहीं से निकल आते हैं, उसी त्रिभुज में गिवन होते हैं, जो त्रिज्याएं होती हैं वही आधार और लंब होती हैं, सीधी सी बात ये। तो साठ डिग्री या नब्बे डिग्री निकल आया तो एकदम खुश हो जाना है, उसमें कोई डाउट ही नहीं कि सर बिल्कुल आसान हो गया अब तो ये, कि हमें पता है सर यहाँ पर ये कोण जो है हमारे पास ये साठ डिग्री का है। अब ये हमें पता हो गया कि ये साठ डिग्री है तो ये भी साठ डिग्री होगा, ये साठ डिग्री है तो ये भी साठ होगा और ये भी साठ होगा। ये बात हमें स्पष्ट है क्योंकि इस भुजा के सामने वाला कोण बराबर होता है इस भुजा के साठ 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 के तीनों कोण, मतलब कोण जो हमारे पास त्रिभुज हो जाएगा वो समबाहु त्रिभुज हो जाएगा। इसको हटा देते हैं, हमारे पास कौन सा त्रिभुज हो जाएगा, समबाहु त्रिभुज हो जाएगा। ये भी साठ होगा और ये भी साठ होगा। अब समबाहु त्रिभुज का तुम्हें क्षेत्रफल निकालना आता है, आप आराम से त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल सकते हो। त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल से आप क्या करोगे, आप त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल से इस वृत्तखंड का हमें क्षेत्रफल अगर निकालना है तो हम त्रिभुज के क्षेत्रफल को माइनस कर देंगे। पहले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, एक एक पार्ट कर लेते हैं। पहले मान लो मैं त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल रहा हूं, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्यखंड लिख रहा हूं मतलब वही लघु त्रिज्यखंड। क्या होता है, ये होता है सर थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर, यही होता है, कोई दिक्कत नहीं। थीटा की वैल्यू कितनी है सर, थीटा की वैल्यू हमारे पास साठ है, वैसे डायरेक्ट भी फार्मूला लगा सकते थे, चलो कोई दिक्कत नहीं, लिख देते हैं। पाई की वैल्यू अभी तो नहीं पता है तो बाईस बटे सात रख लो, पाई की वैल्यू नहीं दी गई तो कोई बात नहीं, रूट थ्री दिया गया है। आर हमारे पास कितना है अट्ठाईस, तो अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस हो जाएगा। ये तो हो गया दस, सात चौको अट्ठाईस, चार दूना आठ, ये हो गया ग्यारह। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चार दूना आठ कहाँ पे कर दिया, ये हो गई दस, ये हमारे पास हो गई सात चौको अट्ठाईस और दो पंचे दस और ये हो गई ग्यारह। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई दिक्कत नहीं। ग्यारह चौको चौवालीस, इसको सॉल्व करना पड़ेगा यार, अट्ठाईस बटे पाँच। ठीक, इसको सॉल्व करेंगे तो कुछ आ जाएगा क्षेत्रफल। ऐसा करते हैं डायरेक्ट पूरा लिखते हैं यार हम, देखो एक मिनट रुको, इसको एक एक करके क्यों निकालें, हम पूरा निकालते हैं सीधे। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल। हम सीधे लिखते हैं वृत्तखंड का क्षेत्रफल, उससे आसान रहेगा, कैलकुलेशन भी थोड़ी आसान हो जाएगी। वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ठीक, वृत्तखंड का, या फिर आप सीधे ये लिख सकते हो कि जो इन डिजाइन से बनने वाली डिजाइन का क्षेत्रफल पहले निकाल लेते हैं कि जो हमारे पास ये डिजाइन मेज पोस्ट की जो डिजाइन है, जो छह समान डिजाइन है, इनका अगर हम क्षेत्रफल निकालें, और डिजाइन आपको पता है वृत्तखंड है, तो इनका लिखते हैं सीधे समान डिजाइनों का क्षेत्रफल, समान डिजाइनों का क्षेत्रफल। इससे क्वेश्चन थोड़ा आसान हो जाएगा, कैलकुलेशन भी आसान हो जाएगी, आपको पता ही है सारी चीजें। समान डिजाइनों का क्षेत्रफल डायरेक्ट आप लगा सकते हो, आपको पता है छह डिजाइन है तो पहले तो छह से गुणा कर देंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ठीक, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आपको पता है क्या है, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर. इससे हम माइनस कर देंगे क्या, जो हमारे पास त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। त्रिभुज मतलब कि ए बी सी, त्रिभुज मैं बना देता हूं यहाँ पे कि त्रिभुज ही हमारे पास मान लो ए बी सी है, तो यहाँ पर लिख देते हैं त्रिभुज, त्रिभुज, अरे भाई त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। और त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल आपको पता है समबाहु त्रिभुज है, तो आराम से वही फार्मूला लगाते हैं। तो ये हो गया छह गुणे थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर माइनस हो जाएगा रूट तीन बटे चार भुजा का स्क्वायर। ठीक, सभी की वैल्यू रखनी पड़ेगी, कोई ऑप्शन है नहीं। थीटा की वैल्यू हमारे पास कितनी आई है, साठ डिग्री, ये आया तीन सौ साठ डिग्री। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर स्क्वायर मतलब हो गया अट्ठाईस का स्क्वायर, अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस माइनस रूट तीन बटे चार। रूट तीन की भी वैल्यू रखनी पड़ेगी भाई, पूरा सॉल्व ही करना पड़ेगा, कैलकुलेशन बड़ी है इसकी यार। वन पॉइंट सेवन बटे चार, भुजा का स्क्वायर, भुजा फिर से वही जो त्रिज्या है वही भुजा है, मतलब अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस हो जाएगा। ठीक, अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस, ठीक। छह से गुणा क्यों किया, ये बात समझ में आ रही है? देखो ये इतना अगर हम लिखते हैं तो इसका क्या आता है, एक वृत्तखंड का क्षेत्रफल आ जाता है। छह से गुणा इसलिए किया है क्योंकि हमारे पास छह भाग है, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक। अगर हम केवल छह ना लिख के इतना लिखते तो क्या आ जाता है, एक डिजाइन का क्षेत्रफल आ जाता है, इस डिजाइन का मान लो आ जाता। फिर हम जब छह से गुणा कर देंगे तो प्रत्येक डिजाइन का क्षेत्रफल आ गया। अब जब ये क्षेत्रफल आ जाएगा, इसको जब तुम सॉल्व करोगे, इसको सॉल्व कर लोगे भाई, ये तुम सॉल्व करके जब लाओगे, ये जो आएगा क्षेत्रफल, ये किसमें आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में क्षेत्रफल आ जाएगा। इस सेंटीमीटर स्क्वायर के क्षेत्रफल में जब आप क्या करते हो, आप इसमें जीरो दशमलव तीन पांच का जब गुणा कर दोगे तो वो हमारे पास रुपए में लागत आ जाएगी। ये क्षेत्रफल निकलेगा, इसमें गुणा करना पड़ेगा जीरो दशमलव तीन पांच का, तो आपकी लागत निकल आएगी, ठीक। क्योंकि हमने वही फार्मूला लगा, हमें वृत्तखंड का जब भी क्षेत्रफल चाहिए होता है तो हम पहले त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल से त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, तो त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल से त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लिया, माइनस कर लिया, ठीक। वैसे कर सकते हो आराम से, अब कोई दिक्कत नहीं है यार। ये कट जाएगा, ये हो जाएगा दस, अट्ठाईस स्क्वायर बाहर कॉमन ले लेना, ठीक, आ, कर लेना यार, इतना सॉल्व ना करो मुझसे। अब मान लो अब तुमने अट्ठाईस स्क्वायर बाहर कॉमन लिया, अट्ठाईस स्क्वायर होता है सात सौ चौरासी, बाहर लिख लेते हैं पहले, अट्ठाईस स्क्वायर कॉमन ले लिया, छः का अंदर तुम गुणा भी कर दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वैसे छः बाहर ही रहने देते हैं अभी, ठीक। तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, छः गुणे अट्ठाईस का स्क्वायर तुमने कॉमन ले लिया, ऊपर बचा हमारे पास ये बाईस, सात दाम हो जाएगा सत्तर, ये भी इसको काट सकते थे, दो पंचे दस, ग्यारह आ जाता, तो ये आ जाता ग्यारह बटे सात पना पैंतीस, ठीक, माइनस अट्ठाईस स्क्वायर तो बाहर आ गया है, तो एक दशमलव सात बटे का चार, इसमें एलसीएम ले लेना, इसको सॉल्व कर लेना, अट्ठाईस का स्क्वायर सात सौ चौरासी हो जाता है, जो भी आ जाए भाई दिख लेना, ये आंसर आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर में। जब ये आंसर आ जाएगा, इसके बाद तुम क्या करोगे, इसके बाद आप जब लागत लिखोगे, लागत निकालोगे, कुल लागत आप जब निकालोगे तो आपको पता है रुपए जीरो दशमलव तीन पांच पर वर्ग सेंटीमीटर की लागत है, पर वर्ग सेंटीमीटर की। यहां कितने वर्ग सेंटीमीटर आया, जितना आया उसमें गुणा कर देंगे। तो यहां से हम लिखेंगे क्षेत्रफल, जो क्षेत्रफल आया है और गुणे में क्या कर देंगे जीरो दशमलव तीन पांच, तो ये लागत जो आएगी वो हमारे पास काय में आ जाएगी, रुपए में लागत आ जाएगी। ये निकाल लेना भाई, इतना सॉल्व कर लेना, ये भाई एच डब्ल्यू है तुम लोगों के लिए, दोनों एच डब्ल्यू हैं, आराम से सॉल्व करना, निकाल लेना, ठीक। बस समझने की बात ये थी कि जो फार्मूला लगना है वो इस प्रकार से लगना है। कैलकुलेशन थोड़ी सी हार्ड है, लेकिन कैलकुलेशन में टाइम लगेगा, आराम से कैलकुलेशन करना, बिल्कुल बिल्कुल सावधानी से, वही कर रहे हो हमेशा से। तो बस कैलकुलेशन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके पास है कि कॉन्सेप्ट समझना। तो हमने छह समान डिजाइनों का क्षेत्रफल ऐसे निकाला कि त्रिज्य खंड के क्षेत्रफल से त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस किया तो एक का आता, इसमें छह से गुणा कर दिया तो सारी डिजाइनों का आ गया, छह डिजाइनें थी। अब ये क्षेत्रफल में हम जीरो दशमलव तीन पांच से गुणा करेंगे तो हमारे पास रुपए में लागत आ जाएगी। ठीक है, क्लियर। अब आगे तुम लोग कर लेना भाई। यहीं तक था अपना आज का One Shot. आज तक हम लोगों, आज हम लोगों ने क्या फिनिश किया, आज हम लोगों ने जो हमारे पास वृत्तों से रिलेटेड जो हमारे पास संबंधित क्षेत्रफल था उसका One Shot हम लोगों ने फिनिश कर लिया है। मैक्सिमम हम लोग फिनिश करना है सारे One Shot. जिस लोग भी रेगुलर क्लासेस देख रहे हैं, कल हम लोग लाइव मिलेंगे ही, जो भी हम लोग रेगुलर क्लासेस देख रहे हैं तो वो उनको आइडिया होगा कि सारे लगभग हम लोगों के फिनिश हो गए हैं। तो इसको भी आप प्रॉपर उसी तरीके से फिनिश करना, क्योंकि मैंने सारे ही क्वेश्चन करा दिए हैं जो भी अपने पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ठीक है, आशा है सारे लोग मन से देखोगे, कंप्लीट करोगे। जरूर मुझे कमेंट करके बताना कैसा लगा आपको। ठीक है, और कल की जो क्लास होगी उसमें फिर इसी के हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं और भी चीज़ें जो हैं वो धीरे धीरे करके डिस्कस कर लेंगे। दो तीन One Shot बचे वो हम लोग जल्दी फिनिश कर लेंगे। कल अब वो वाला आएगा, अगला जो आएगा प्रश्न क्षेत्रफल वाला प्रश्न, जो हमारे पास पृष्ठीय क्षेत्रफल से रिलेटेड चीज़ें हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।